गुड इवनिंग सभी को। तो आज हम लोग का रहने वाला लेक्चर नंबर फोर्टी फोर्थ। क्या मतलब चार दस से एक मिनट पहले आ गए? हाँ? चलो, तो लेक्चर नंबर फोर्टी फोर्थ रहने वाला है और जल्दी सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर देंगे, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। प्रणाम पाशा, सभी को प्रणाम और गुड इवनिंग। हम्म, एक बार सभी लोग भाई सेशन को लाइक वाइक कर देंगे। सर आप तो थर्टी से स्टार्ट करने वाले तो मतलब, अरे sorry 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 sorry. अच्छा, टेलीग्राम पे गलती से मैंने चार थर्टी चार साढ़े चार मैसेज कर दिया, सॉरी। तभी मैं सोचूं आज इतने कम स्टूडेंट क्यों हैं, तभी मैं सोचूं आज इतने कम स्टूडेंट्स क्यों हैं। गलती से वो चार तीस की आदत पड़ी हुई थी, इसलिए मैंने चार तीस कर दिया था। I am really sorry for that. ठीक है, चलो good evening my M Rishikesh, Priyanka, Lokesh, Nikhil, सभी को गुड इवनिंग। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर फोर्टी फोर्थ। और बताओ भाई क्या हाल है सभी के, सब बढ़िया मस्त हैं कि नहीं? और बाकी सब्जेक्ट भी करते रहना, ऐसा नहीं कि जीके के प्यार में इतने डूब गए कि बाकी कुछ चीज़ें नज़र नज़र ही नहीं आ रही है ना। तो किसी के भी चीज़ में, किसी भी चीज़ में एक्सट्रीम तक नहीं जाना होता है, ठीक है। <laughs> अपने सेंसेस पे कंट्रोल करके रखना होता है, चाहे वो जीके हो या फिर कोई और। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। Uday Shankar was an Indian dancer best known for creating a dash. Uday Shankar एक भारतीय नर्तक थे जिन्हें डैश बनाने के लिए जाना जाता था। Indian style of dance, fusion style of dance, folk dance style या फिर अमेरिकन स्टाइल ऑफ डांस। तो ये हमारे उदय शंकर जी हैं, है ना। तो Uday Shankar ji fusion style of dance create करने के लिए मशहूर हैं। फ्यूज़न मतलब दो स्टाइल ऑफ डांसेस को इन्होंने मर्ज किया होगा, उनको फ्यूज़ किया होगा, उनको मिलाया होगा। वो कौन से दिन दो डांस स्टाइल्स थे? इंडियन प्लस वेस्टर्न, इन दोनों को इन्होंने मिलाया था। किसने? उदय शंकर जी ने।
अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। सेकंड नंबर है, which of the following pairs of players in a team and sports given is correct. निम्नलिखित में से टीम में खिलाड़ी और खेल का कौन सा युग्म सही है? ग्यारह बास्केटबॉल में होते हैं, ग्यारह वॉलीबॉल वॉलीबॉल में होते हैं। Both one and two, neither one not two, only one, only two. अब बताओ हम लोगों ने कितनी बार ये क्वेश्चन किया है और कैसे मैंने आपको याद करवाया था, रिकॉल करो। अच्छा, फ्यूजन से मुझे एक और चीज़ याद याद आती है, ठीक है। फ्यूज़न से मुझे याद आता है, क्या तुम्हें भी यही याद आता है? मैं थोड़ा सा हिंट करता हूँ, ठीक है, तुम इसको कंप्लीट करना, देखते हैं कितने लोग रिवाइज करते हैं। मैग्नेटिक, चलो मैं और वो कर देता हूँ इसको क्लियर। न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है, nuclear fusion, magnetic confinement of, बस एक वर्ड तुम्हें फिल करना है इसमें, देखते हैं रिकॉल कर पाते हुए नहीं। सीजीएल का आया हुआ क्वेश्चन है जो हम लोग कर चुके हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन इस कॉन्सेप्ट पे काम करता है, इस प्रिंसिपल पे, मैग्नेटिक कन्फाइनमेंट ऑफ डैश। तो यहाँ पे दोनों ही गलत हैं। क्यों? क्योंकि हमने कैसे याद करा था, हमने पांच बास्केट रखी थी, पांच बास्केट रखी थी, छह वॉली डाल दी थी उसमें, वॉलीबॉल डाल दी थी उसमें, ठीक है। सातों दिन हमने हैंड का यूज़ किया था, ठीक है, और बेस बनाए थे कितने, नौ। एक और याद रख लेना, आ, एक और बॉल होता है, दिमाग में आ नहीं रहा वो क्या नाम, क्या बॉल था वो, अच्छा एक और बॉल होता है, ठीक है, मेरे दिमाग में भी आ नहीं रहा, एक स्टूडेंट ने पूछा था, ठीक है, तो वो भी याद रखना, उसमें भी सेवन होते हैं, क्या होता है वो, चलो अभी याद आएगा तो मैं बताऊंगा। तो आंसर यहाँ पे नीदर वन नॉट टू हो जाएगा, बिकॉज बास्केटबॉल में फाइव, वॉलीबॉल में सिक्स, और यहाँ पे होगा, देखते हैं कितने लोगों ने सही आंसर दिया है। ये आंसर प्लाज्मा होगा वैसे, प्लाज्मा प्लाज्मा संस्कारी रितेश सही दिया है, और सभी लोग भाई लाइक वाइक कर दो सेशन को। हिमांशी सही है, प्लाज्मा। नेट बॉल बिल्कुल चंदन ने सही बताया यहाँ पे, नेट बॉल बिल्कुल। तो मैग्नेटिक कन्फाइनमेंट ऑफ प्लाज्मा, और ये होता है आपका नेट बॉल, ठीक है, नेट बॉल में भी आपके सेवन होते हैं। क्लियर हो गया? चलो, Arid soils are characteristically developed in dash which exhibit characteristic and topography. शुष्क मिट्टी डैश में चारित्रिक रूप से विकसित होती है जो विशिष्ट शुष्क स्थलाक स्थलाकृति प्रदर्शित करती है। Southern UP, western UP, western Rajasthan या फिर सदर्न राजस्थान। एरिड सॉइल की यहाँ पर चर्चा हो रही है। एरिड, एरिड मतलब जो एरिड रीजन में पाई जाती होगी, बहुत ही शुष्क इलाकों में पाई जाती होगी। अब इनमें से ऐसा कौन सा रीजन है जो मैंने तुम्हें बताया था जो बहुत ही एरिड है? याद करो, क्या उसको नहीं, ये जो आपका राजस्थान का एरिया है उसको याद करो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था मानसून, ठीक है। तो यहाँ पे जब मानसून आता है हमारा, ठीक है, तो हमने देखा था कि यहाँ पे हमारा राजस्थान है, यहाँ पे अरावलीज हैं, तो होता ये है कि ये पैरेलल निकल जाता है। जो हमारा साउथ वेस्ट मानसून का अरेबियन सी ब्रांच है वो पैरेलल टू अरावलीज निकल जाता है, और ये जो यहाँ से आ रहा है ना बे ऑफ बंगाल ब्रांच, ये टकरा के इधर पे जाता है, दोनों पंजाब में मीट करती हैं, ठीक है। तो ये ये इसके बियॉन्ड यहाँ पे नहीं जा पाता है, इस वाले रीजन में नहीं जा पाता है। क्यों? क्योंकि ये कौन सा साइड हो जाएगा, ये लीवर्ड साइड हो जाएगा, ये विंडवर्ड साइड। याद करो वेस्टर्न घाट मैंने ओरोग्राफिक रेनफॉल पढ़ाई थी, जो रेनफॉल माउंटेन या फिर रिलीफ फीचर्स की वजह से होती है उसको हम ओरोग्राफिक रेनफॉल बोलते हैं। तो ये आपका लीवर्ड साइड हो जाएगा, है ना। तो ये कौन सा साइड है, वेस्टर्न साइड है राजस्थान का। तो आंसर क्या होगा, वेस्टर्न राजस्थान। अब जल्दी से रिकॉल करते हैं अपनी सॉइल्स को। एक और सॉइल है जो हमें ड्राई कंडीशन में देखने को मिलेगी, वो कौन सी सॉइल है, तो वो है रेड एंड येलो सॉइल, ठीक है। रेड एंड येलो सॉइल भी हमें ड्राई कंडीशंस में देखने को मिलती है, लेकिन एरिड मतलब बहुत ही ज़्यादा एरिड है, बहुत ही ज़्यादा शुष्क है। और ये थोड़ी सी यहाँ पे हमें सेलाइन सॉइल भी देखने को मिलती है। सेलाइन सॉइल क्या होती है, जिसमें नमक की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। नमक की क्वांटिटी तब ज़्यादा होती है जब बहुत ही ज़्यादा हाई रेट ऑफ इवेपोरेशन होता है। उससे होता क्या, पानी तो इवेपोरेट हो जाता है लेकिन जो सॉल्ट हैं वो बच जाते हैं सॉइल में, तो that is called as saline soil. तो हमें सेलाइन सॉइल कहाँ देखने को मिलेगी, हमें राजस्थान वगैरह में देखने को मिलेगी। प्लस ये हमें जो वेस्ट बंगाल वाले रीजन है जहाँ मैनग्रोव्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। मैनग्रोव्स क्यों? क्योंकि भाई ये कोस्टल इलाके हैं, ये जैसे वेस्ट बंगाल की बात करें मैनग्रोव फॉरेस्ट हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या सी वाटर आता होगा, सी वाटर में बहुत ज़्यादा नमक होता है, तो इस वजह से यहाँ की सॉल्ट सॉइल भी सलाइन हो जाएगी। रेड एंड येलो सॉइल कहाँ देखने को मिलती है, हमें देखने को मिलती है Piedmont zone of Western Ghat. इसका मैं जिक्र बार बार करता हूँ क्योंकि ये पता नहीं कब एसएससी में टपक जाए। क्यों? क्योंकि एसएससी एनसीईआरटी में डायरेक्टली लिखा हुआ ही है पीडमोंट जोन ऑफ वेस्टर्न घाट। और मैं बता चुका हूँ पीडमोंट जोन का मतलब क्या होता है। ये माउंटेन है, माउंटेन का जो ये वाला एरिया होता है ना, जो ढलान वाला होता है, that is called as Piedmont zone, और वेस्टर्न घाट के ईस्टर्न साइड में देखने को मिलती है, ठीक है। और सॉइल के जल्दी से रिकॉल करते हैं, लिख नहीं रहा हूँ, जल्दी से आंखें बंद करके रिकॉल करना है, ठीक है। पहली बात तो ये कि रेड येलो में कब कन्वर्ट होती है, जब वो हाइड्रेटेड फॉर्म में होती है, उसमें जब पानी चढ़ जाता है तब, ठीक है। लैटराइट सॉइल, लैटराइट, एल से लैटराइट, एल से लीचिंग। लीचिंग का मतलब क्या होता है, लीचिंग का वो प्रोसेस होता है जहाँ पे important minerals of our top soil are leached away, are washed away by the heavy rainfall. अब हैवी रेनफॉल से मुझे और याद आ रहा है, हैवी रेनफॉल से दो तरह के इरोजन होते हैं। एक शीट इरोजन होता है, शीट इरोजन मतलब पूरी की ऊपर, ऊपर की ऊपर परत वाली हट रही। इमेजिन करते रहो, इमेजिन करते रहो कि पूरी सॉइल की जो अपर लेयर है पूरी वो वॉश ऑफ हो रही है, that is called as sheet erosion. Gully erosion क्या होता है? गली इरोजन के लिए कौन सी रिवर फेमस है, कमेंट में जरा छापो, जो बैड लैंड टोपोग्राफी क्रिएट कर देती है, रवाइंस क्रिएट कर देती है, उसको हम बोलते हैं शीट इरोजन, ठीक है। तो आपका सॉरी गली इरोजन, ठीक है, वो हमारी रिवर है चंबल, ठीक। फिर हमने ये लैटराइट के बारे में पढ़ लिया। लैटराइट किसके लिए फेमस है? कैश्यू नट्स के लिए, काजू की खेती के लिए, और उससे ईंटें भी बनती हैं, तो इसको हम ब्रिक सॉइल के नाम से भी जानते हैं। एलुवियल सॉइल हमने पढ़ा है, दो तरह की होती है, एक तो न्यू और दूसरी ओल्ड। न्यू होती है खादर, ओल्ड होती है भंगर।
ठीक है। और ब्लैक सॉइल की कैरेक्टरिस्टिक क्या है? रेगुर के नाम से जानते हैं। लावा से बनने वाली सॉइल है, लावा की वजह से बनती है। काफ़ी सेमी, काफ़ी मतलब इम्परमिएबल है। इम्परमिएबल का मतलब तो परमिएबल का मतलब होता है वाटर को परकोलेट कर देता है, इम्परमिएबल मतलब वाटर को परकोलेट नहीं करता है। और ब्लैक कॉटन सॉइल के नाम से जानते हैं बिकॉज कॉटन के कल्टीवेशन के लिए काफ़ी बेस्ट सूटेबल हमारी सॉइल है ब्लैक सॉइल। क्लियर है? कहाँ मिलती है? नॉर्थ वेस्टर्न रीजन ऑफ जो हमारा डेक्कन प्लेट्यू है वहाँ पे, ठीक है। फोर्थ पे आते हैं, during which of the following years did Qutubuddin Aibak rule? Qutubuddin Aibak ने निम्नलिखित में से किस वर्ष शासन किया था? सुपर इजी क्वेश्चन है। अब देखो वही बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो वही जैसे आप में से काफ़ी लोग की क्यूरोसिटी रहती है कि सर ये कब ख़त्म होंगे, ठीक है, कब ख़त्म, कमेंट में देखते रहता हूँ, और आईआरएस सेशन जो हम लोग के टेलीग्राम पे होते हैं उसमें भी सर कब ख़त्म होंगे। जीके का कोई अंत नहीं कि मैं बोल दूँ हाँ अब ख़त्म हो गया, जाओ छुट्टी हो गई, जाओ सब लोग घर जाओ, ऐसा कभी नहीं होगा। मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि बैलेंस बना के चलते रहो जीके और जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं उस पर, ठीक है। इस अब जितने भी हमारे आगे लेक्चर्स होंगे कुछ नई चीज़ें रह होंगी, ठीक है, डेफिनेटली कुछ नई चीज़ें होंगी क्योंकि जीके कभी ख़त्म नहीं होगी आपकी। बस ये है कि बस हमें डोमेन बढ़ाते जाना है, और ये है कि इतना आपने कर लिया ना, लेक्चर नंबर 44 में है, जो लोग सालों से पढ़ रहे होंगे ना, सालों से बोल रहा हूँ उन, और जिसने आप जिसने भी अभी तक 43 हो चुके हैं, जिसने कायदे से 43 कर रखे हैं, उन एट पार हैं, या फिर उनसे भी आप ऊपर लेवल पे मैंने ला के आपको खड़ा कर दिया है, ठीक है, तो अब उस लेवल पे आप हैं। अब बस ये है इन लेक्चर्स के थ्रू कि जो एक्स्ट्रा चीज़ें और बची और बची और उनको करते रहते हैं, और जो चीज़ें हम पढ़ चुके हैं उनको रिवाइज़ करते हैं, ठीक है, ये आ, काम है हमारा। और ये जून तक रहेगा, फिर जुलाई से तो प्योर रिविजन ही रहेगा, ठीक है, जितने भी हो जाएंगे हमारे लेक्चर्स। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ऑब्वियस सी बात है 1206 से लेकर 1210 तक रूल किया था। देन 1211 से हमारा 1236 तक आ गया था कौन? इल्तुतमिश आ गया था, हमने पढ़ा था, ठीक है, इल्तुतमिश। और 1236 से लेके 1240 तक कौन आया था? वैसे तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद बैरम शाह भी आया था, लेकिन उतना खैर रूल नहीं कर पाया था उसका लड़का। लेकिन फिर इल्तुतमिश आया, फिर रजिया सुल्तान आई, ठीक है, इल्तुतमिश की बेटी जो मेडिवल इंडिया की पहली विमेन रूलर थी। और उसके बाद आपको पता है बारह से लेकर बारह तक बलबन ने रूल किया था, है ना। बीच में मैंने आपको तीन रूलर्स बताए थे छोटे छोटे, उन्होंने रूल किया था। तो स्लेव डायनेस्टी एक्चुअली में जिसको मामलुक वंश बोलते हैं वो 1206 में ही उसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और अच्छा बताइए कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या बनवाया था अजमेर में? रिकॉल करिए अजमेर में क्या बनवाया था इसने। Kei Gompa the largest centre of Buddhist learning in the western Himalayas is situated in the state और यूटी ऑफ डैश। कई गोम्पा पश्चिमी हिमालय में बौद्ध शिक्षा का सबसे बड़ा केंद्र डैश के राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। अब मैं चाहता हूँ ऑप्शन पढ़िए और ऑप्शंस को एलिमिनेट करिए, ठीक है। 90% चांसेस हैं कि हो सकता है आपको ये क्वेश्चन ना आता हो, लेकिन वही ठीक है, आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेंगे जो आपको नहीं आते होंगे, तो उनको कैसे करना है वो यहाँ पे सीखिए। अब करिए इसको अटेम्प्ट। बीवी का मकबरा नहीं, देश अढ़ाई दिन का झोपड़ा, बिल्कुल। अब इसका आंसर बताओ, कई गोम्पा। यहाँ क्या बोल रहा है? वेस्टर्न हिमालय। आज मैं वेस्टर्न हिमालय बोल रहा हूँ मतलब इंडिया है, ये हिमालय है, तो ईस्टर्न हिमालय, ये वेस्टर्न हिमालय, राइट। इन्हें अगर अरुणाचल वगैरह देता तो मैं तुरंत एलिमिनेट कर सकता था, लेकिन यहाँ पे खैर वेस्टर्न वाले हैं। अब ये बात कर रहा है बुद्धिस्ट लर्निंग, यानी बुद्धि-, बुद्धिस्ट मोनास्ट्री की बात कर रहा है ना, मोनास्ट्री की बात कर रहा है ना। पंजाब में बुद्धिस्ट मोनास्ट्री तुमको देखने को मिलेगी क्या? ये क्या पंजाबी नेम लग रहा है क्या? हाँ, जम्मू कश्मीर में तुमको बुद्धिस्ट कोई देखने को मिलता है क्या? नहीं, लद्दाख में है, खूब है, ठीक है, लद्दाख में है बुद्धिस्ट खूब है, मोनास्ट्री भी है, लेकिन जम्मू कश्मीर में तुमको लगता है वहाँ पत्थर बचने देंगे मोनास्ट्री को? उत्तरा उत्तराखंड में भी मोस्टली हिंदूज यहाँ पे भी नहीं देखने को मिलते हैं। आप बहुत ही आराम से इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश इसका आंसर होगा। अब मैं यहाँ पे जो मोनास्ट्री से क्वेश्चन बन सकते हैं वो लिख देता हूँ। ये है आपकी कई गोम्पा मोनास्ट्री, आप देख सकते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल है ना। ये है आपकी हिमाचल में कई गोम्पा, ठीक है। ये जो यहाँ पे कमरा देख रहे हैं ना, ये यहाँ पे मैं रुक के आया हूँ अभी, ठीक है। तो अभी यहाँ पे नोट करिए कुछ जो देखिए हम लोगों ने कुछ कर रखी है, जैसे कि ठीक से मोनास्ट्री हम लोगों ने करी है, नाम है ठीक से, ठीक है। <laughs> ठीक से मोनास्ट्री हमारी एक, एक हमारी है हेमिस मोनास्ट्री है, ये कहाँ पे आपको बताना है। और टैबो, टैबो है आपकी, और एक है सुल ग्लाखांग, यहीं पे जो आपके दलाई लामा है ना वो यहीं रहते हैं। जो आपके दलाई लामा है, फोर्टीन दलाई लामा है, उनका घर यहीं पे है, ठीक है। ये कहाँ पड़ती है ये आप बताएंगे। फिर कई गोम्पा तो हो ही चुका है, और आ, एक और बताइए नेको, ठीक है, एक मेथो, नेको मेथो, और यही नहीं अभी और सुनिए तवांग, और एक मैंने बताई थी तो मैं याद आ रहा है, नेम ड्रोलिंग, किस नाम से जानते हैं इस नेम ड्रोलिंग को, कोई बताएगा? और एक और है माइंड रोलिंग, ठीक है, mind rolling, mid rolling, I think mid है या फिर माइंड है, कुछ ऐसा ही है, या तो मिड है या तो माइंड है, ठीक है, माइंड रोलिंग। फिर एक और कुछ, एक और थी सास, क्या ससुर थी, हाँ सास नहीं थी, ससुर, ससुर, ये एक मोनास्ट्री है। और बस इतना ही रखते हैं ना। चलो तो अभी बात करें ठीक से कहाँ पे है, तो ठीक से है लद्दाख में, ठीक है। और हेमिस ये भी लद्दाख में है। और <laughs> टेबो, टेबो ये हिमाचल में आपकी, ठीक है, हिमाचल में। और कहाँ पे? स्पीति वैली में, जो भी मैंने आपको बताई ना कई गोम्पा, वो भी स्पीति वैली में ही है। ये भी जहाँ पे हमारा दलाई लामा जी का घर है वो ये भी हिमाचल प्रदेश में है। नेको, नेको और पूछ पूछ ये कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। माठो, ठीक है, माठो ये है लद्दाख में, ये भी। तवांग I think आपने सुना होगा, तवांग काफ़ी न्यूज़ में रहता है, तवांग रीजन है ना, चाइना के साथ क्लैशेस होते रहते हैं। नेम ड्रोलिंग आप जानते हैं बाइला कुप्पे कर्नाटका में, इसको जानते हैं गोल्डन टेम्पल के नाम से ना, जैसे गोल्डन टेम्पल है हमारा अमृतसर में, तो गोल्डन टेम्पल ऑफ साउथ के नाम से जानते हैं इसको, ठीक है। ये चाइना में है माइंड रोलिंग।
और ससुर जो है, ससुर जी कहाँ हैं? ससुर जी हमारे हिमाचल प्रदेश में हैं, स्पीति वैली। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। सिक्स नंबर है, which of the following combinations of RBI tool monetary instrument is correct. नया टाइप ऑफ क्वेश्चन, ठीक है। जब भी नया क्वेश्चन मिलता है ना तो आपको खुश होना चाहिए, मैं बार बार बोलता हूँ खुश होना चाहिए कि चलो एक और टाइप हमारा कवर हुआ जा रहा है, है ना, क्वेश्चंस के थ्रू। तो आरबीआई टूल लिखा हुआ, अभी क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव टूल मैंने आपको नहीं पढ़ाया। मैंने आपको क्या पढ़ाया अभी तक? मैंने ये पढ़ाया है कि दो तरह के टूल्स होते हैं, एक तो मॉनेटरी पॉलिसी टूल और एक फिस्कल पॉलिसी टूल। मॉनेटरी वो होता है जो सेंट्रल बैंक किसी कंट्री की यूज़ करती है, जैसे हमारे केस में आरबीआई, और फिस्कल पॉलिसी टूल वो होता है जो कोई गवर्नमेंट यूज़ करती है वहाँ की। फिस्कल पॉलिसी टूल में हमारे एक्साइज ड्यूटी में कुछ चेंजेस करना हो गया, एमएसपी अनाउंस करना, वो सब जो गवर्नमेंट करती है। और आरबीआई के जो मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स होते हैं, CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate, bank rate, MSF, ये सारे हमारे मॉनेटरी पॉलिसी टूल में आते हैं। लेकिन अब क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव की बात करते हैं, दो तरह के जो टूल होते हैं ऑन the basis कि हम क्वांटिटी को कर रहे हैं या फिर क्वालिटी। अब क्वांटिटी का मतलब क्या, जैसे फॉर एग्जांपल आरबीआई ने बोला कि आप रेपो रेट बढ़ चुका है, यानी जब जो तुम हमसे लोन ले लोगे ना वो महंगा हो गया, या फिर सीआरआर के जो नॉर्म्स है वो बढ़ गए हैं, अब ज़्यादा पैसा तुमको अपने पास रखना होगा। वो क्या है, डायरेक्टली क्वांटिटी को हिट कर रहा है आरबीआई कि डायरेक्टली क्वांटिटी कितना मनी सप्लाई, क्वांटिटी यहाँ पे मैं लिखता हूँ, ठीक है, क्वांटिटेटिव वाले जो होते हैं ना वो डील करते हैं directly with the money supply. और ये एसएससी सीएचएसएल का क्वेश्चन है, ये इस बार का आया हुआ है, ठीक है। और कोई भी क्वेश्चन में अगर किसी को कभी भी डाउट लगे कि इस टाइप का नहीं आता है तो वो बता देना, वो मैं आपको डेट सहित, शिफ्ट सहित और एसएससी का एग्जाम सहित तो बता दूंगा, ठीक है। तो मनी, ये आपका money supply, directly money supply से डील करता है, कितना पैसा गया है इकोनॉमी में, कितना वहाँ से खींचा है, ठीक है। क्वालिटी का मतलब है, क्वालिटी में सप्लाई से लेना देना नहीं है, क्वालिटी में लेना देना है जैसे कि कहाँ पे कितना जा रहा है, जैसे कि आरबीआई ने ये बोल दिया बैंक्स को कि आपका इतना पैसा जो है ना ये एजुकेशन में लोन में जाना चाहिए, इतना पैसा इंडस्ट्रीज या एमएसएमई को लोन देते हैं, इतना पैसा उसमें जाना चाहिए। तो आप क्वालिटी अफेक्ट कर रहे हैं, जा उतना ही रहा है, लेकिन कहाँ पे जा रहा है उसमें आप बहुत थोड़ा सा कॉन्शियस हो गया, and that is called as qualitative. तो क्वांटिटेटिव में आप मनी सप्लाई में आपका सीआरआर, ठीक है, SLR, repo rate, reverse repo rate, bank rate, ये सब हमारे क्वांटिटेटिव में आ जाएंगे। बट क्वालिटेटिव में यहाँ पे मैं आपको चार चीज़ें बताता हूँ। एक तो राशनिंग ऑफ क्रेडिट, ठीक है। राशनिंग ऑफ क्रेडिट वही हो गया आपका जो अभी मैंने आपको बताया कि क्रेडिट राशनिंग क्या होता है, राशन, घर का राशन। रिकॉल करो कि भाई इतना पैसा खाने सब्जियां लाने में जाएगा, इतना भाई इसमें घूमने फिरने में जाएगा, तो वो क्या हो गया, राशनिंग हो गया, एक राशन। तो वो आपका है कि इतना पैसा यहाँ जाएगा, उतना पैसा वहाँ जाएगा, ठीक है। एक होता है direct action, direct action day कब सेलिब्रेट करते हैं, <laughs> कब सेलिब्रेट करता है हमारा बेटा, ठीक है, जो हरकतें करी थी जिन्ना ने, तो उसका यहाँ से लेना देना नहीं है। डायरेक्ट एक्शन का मतलब होता है आरबीआई क्या करता है ना, आरबीआई का जो गवर्नर होता है वो डंडा लेके जाता है बैंक में, ठीक है, उसको बुलाता है जो भी उस बैंक का चेयरमैन होता है, बोलता है बाहर निकलो तुम, दिखाओ अपना C R R S L R, दिखाओ अपनी कॉपी तुम, ठीक है। और जब उसको ये पता चलता है कि इसने सी आर आर और एस एल आर मेंटेन नहीं कर रखा है, तो बोलता है उतारो, मतलब अपने एम्प्लॉयज़ को उतारो फिर, ठीक है। और फिर वो क्या करता है, डायरेक्ट एक्शन लेता है उस उन पर। किस तरह का एक्शन, फिर वो बोलेगा कि ये जो बैंक है वो मेरे कंट्रोल में है, तब तक जब तक तुम ये सारी चीज़ें मेंटेन नहीं करते हो मैं इसको रेगुलेट करूँ, तो वो एक तरह का डायरेक्ट एक्शन होता है, ठीक है। और एक होता है हमारा मार्जिनल रिक्वायरमेंट, एक होता है मार्जिनल रिक्वायरमेंट। ये मार्जिनल रिक्वायरमेंट क्या होता है, जब आप लोन लेने जाते हो तो आपको कुछ कोलेट्रल देना होता है, गिरवी रखना होता है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि आपको कार लेनी है, ठीक है, तो अब कार लेनी, पैसा तो है नहीं तुम्हारे पास, और तुमको 20 लाख वाली गाड़ी लेनी है। अब तुमको क्या लगा कि हाँ पापा की पुश्तैनी ज़मीन है 20 लाख की, तो हम इसी को गिरवी रख के उठा लेते हैं। तो तुम बैंक के पास गए कि ये लो 20 लाख का हमारा ये गिरवी रख लो और 20 लाख का लोन दे दो। बोले कि बैंक, बेटा तुमने PARMAR SSC से क्यों नहीं पढ़ा मार्जिनल रिक्वायरमेंट है? मार्जिनल रिक्वायरमेंट का मतलब ये होता है कि अब 20 लाख तो तुम जैसे 20 लाख तो तुम बोल दिए कि ठीक है तुम्हारी ये ज़मीनी कीमत है, लेकिन अभी कीमत है ना, अब पता चला कि एक दो साल बाद इसकी कीमत घट गई तो फिर तो ये जो रिस्क है वो हम नहीं लेंगे, इसलिए इस मार्जिन को हम मेंटेन करके चलेंगे और तुम्हें 16 लाख 17 लाख या फिर 18 लाख जितना भी मार्जिनल रिक्वायरमेंट होगा वो देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल 18 लाख देंगे तो क्या हो गया, 2 लाख का मार्जिनल रिक्वायरमेंट मेंटेन कर लिया, क्योंकि वो फ्लक्चुएशन भी तो हो सकता है प्राइस को, तो सेफर साइड में खेलता बैंक। अब आरबीआई बोल दे मार्जिनल रिक्वायरमेंट और बढ़ा दिया मैंने, अब तुमको बढ़ा दिया मतलब तुमको सिर्फ 16 ही लाख देंगे, लो 4 लाख का और बढ़ा दिया, यानी कि और कम पैसा भी इकोनॉमी में जा रहा है थ्रू दी मार्जिनल रिक्वायरमेंट। समझे अभी, अगर मार्जिनल रिक्वायरमेंट बढ़ा दिया आरबीआई ने, that means कि मनी सप्लाई को घटा दिया, ठीक। और मॉरल सुएशन भी उनमें से एक होता है, ये भी लिख लो, ठीक है, अब क्योंकि वहाँ पे लिखा था इसलिए यहाँ पे लिखा नहीं। मॉरल सुएशन का मतलब होता है प्यार से बोलना। अब यहाँ क्या था, डंडा लेके गया था, बोला उसने उतारो, मतलब अपने एम्प्लॉयज़ को उतारो, ठीक है। तो मॉरल सुएशन में क्या है, मॉरल सुएशन में बहुत ही कायदे से बोलेगा प्यार से कि यार देख लो यार, है ना, काहे को तंग किए रहो। तो ये भी क्वालिटेटिव टाइप का टूल होता है। क्लियर हो गया सभी को ये पूरा कॉन्सेप्ट क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव वाला, ठीक है। अगले क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पे रहा, who was the governor general of Bengal when the Permanent settlement was introduced there in the 1793। जल्दी से बताओ। 1793 में जब बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था तब वहाँ पे बंदोबस्त कौन कर रहा था अपना, कौन गवर्नर जनरल था? अब बेंटिक तो होगा नहीं भाई, हमने क्या पढ़ा था, 1833 का एक्ट आया था, उसने बेंटिक को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल से गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया था, तो बेंटिक हमारा पहला गवर्नर जनरल बना था। इसने सती प्रथा को ख़त्म किया था, इसने सर्किट कोर्ट्स को अबॉलिश किया था, तो ये तो हो नहीं सकता है। इसी के टाइम पे एक एक्ट आया था, रिकॉल करो वो एक्ट जिसने कि इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया था। माउंट बैटन तो यार 1947 पार्टीशन के टाइम पे आता है, बात 1793 की हो रही है। रिपन जी जो भी हमारे थे वो कब थे, रिकॉल करो, 1878 में लिटन, ठीक है, उसके आगे तो मुझे प्रीफिक्स कुछ और लगाने का मन कर रहा है, लेकिन खैर वो लाया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, और 1882 में हमारे रिपन जी ने उसको हटा दिया था। तो आपको नहीं लगता ये 93 की बात हो रही है, 1882 काफ़ी दूर नहीं है ये, ठीक है, सॉरी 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 1778 था वो, ठीक है, और वो 1782, ठीक है, 1778 और 1782, फिर भी काफ़ी गैप है, फिर भी काफ़ी गैप है। अगर 1782 से देखते हैं तो फिर भी काफ़ी गैप है। आंसर होगा इसका चार्ल्स कॉर्नवॉलिस। और ये आपको पढ़ा भी चुका हूँ, तीन तरह के हमारे लैंड रिफॉर्म सिस्टम्स आए थे इंडिया में, इंट्रोड्यूस किए थे अंग्रेजों ने। नाम क्यों लैंड रिफॉर्म से, लेकिन एक्चुअल में एक तरह से कंट्रोल करना चाहते थे, पूरा रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट करना चाहते थे, ठीक है, रेवेन्यू पूरा ये एक्सट्रैक्ट करना चाहते थे। परमानेंट सेटलमेंट लाया था लॉर्ड, तो नहीं लगाना चाहिए नाम के आगे, कॉर्नवॉलिस लाया था। अब इस परमानेंट सेटलमेंट को हम ज़मींदारी सिस्टम भी बोलते हैं, याद रखिएगा, ज़मींदारी सिस्टम। अब इसमें था क्या, पहली बात तो कब इंट्रोड्यूस हुआ, किसने इंट्रोड्यूस किया, कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ, तो याद रखना कि ये जो हमारा बंगाल बिहार, जो करंट बंगाल बिहार वाला जो प्रोविंस है ना, यहाँ पे आया था, ठीक है, बंगाल प्रोविंस आप ऐसे समझ लो। इसमें था क्या, जैसे कि एक पार्ट ऑफ लैंड है, उसमें एक बोली लगा दी, किसकी मतलब कौन राइट लेना चाहेगा इस लैंड के, तो बोली लगी, और अगर जिसको मिल गया राइट तो उससे इन्होंने एक पैसा फिक्स्ड अमाउंट डिपॉजिट करवा लिया, उसको ज़मींदार घोषित कर दिया, उसको उस लैंड का मालिक घोषित कर दिया। एक फिक्स्ड अमाउंट तुम हमको देते रहो और तुम्हारे वो राइट्स जो हैं, तुम्हारे जो हक हैं वो उसमें रहेंगे, हम तुम्हारे हक नहीं लेंगे। लेकिन अगर तुम वो पैसा और इसके ऊपर तुम जितनी कमाई कर सकते हो वो तुम्हारी कमाई है, इसके ऊपर तुम जितनी कमाई करो वो तुम्हारी कमाई है। तो उससे होता क्या था, ये फोर्स करते थे, ठीक है, कौन, जो ज़मींदार थे, टू गेट सरप्लस रेवेन्यू ज़मींदार force the peasants to work harder and increase production. इसी को हम बोलते हैं ज़मींदारी सिस्टम। और इसमें एक सनसेट क्लॉज था, अगर आपसे पूछ ले कि सनसेट क्लॉज किसमें था, इसी में था। सनसेट क्लॉज का मतलब ये है कि इसमें ये क्लॉज था कि अंग्रेजों के पास अगर तुमने यानी ज़मींदारों ने पैसे जमा नहीं किया सूरज डूबते डूबते, तो तुम्हारे हेरिडिटरी यानी जो ज़मींदारी राइट्स हैं वो छिन जाएंगे और किसी और को वो ट्रांसफ़र हो जाएंगे, ठीक है। तो कौन ज़मींदार चाहेगा कि हमारे राइट्स छिन जाएँ, क्योंकि वो चूस चूस के एक्स्ट्रा पैसा निकाल ही लेते थे, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, ये काम नहीं किया तो 1820 में रैयतवाड़ी सिस्टम आया। इसको कौन लाया, इसको यहाँ पे लिखा नहीं I think, Alexander read और हेक्टर मुनरो, ठीक है। रीड और मुनरो बस याद रखो, रीड और मुनरो इसको लाए थे, रीड और मुनरो लाए थे इसको रैयतवाड़ी को 1820 में। कहाँ पे लाए थे? मद्रास, बॉम्बे, पार्ट्स ऑफ असम। बस ऐसे याद रखो कि जो ज़मींदारी था वो ऊपर था और ये फिर नीचे आ गया रैयतवाड़ी, ठीक है, 1820 में। इसमें रैयत डायरेक्टली रैयत से डील करते थे, यानी जो पेजेंट्स थे वही ओनरशिप, उनको ओनरशिप राइट्स मिल गए। In Ryotwari system the ownership rights were handed over to the peasants. British government collected taxes directly from the peasants, ठीक है, रैयतवाड़ी में। और महालवाड़ी में क्या होता था? महालवाड़ी अगेन ये एटीन एक्चुअली में 22 में आया था। यहाँ पे मैं थोड़ा सा करेक्शन करना चाहूँगा, भले यहाँ पे 1833 लिखा है लेकिन 1822 में आया था पहले, और इसको होल्ट मैकेंजी लाया था। तो सर यहाँ बेंटिक कैसे लिखा? एक्चुअली मैं अभी बताता हूँ, रुक जाओ। होल्ट मैकेंजी लाया था, कहाँ पे लाया था पहले वो देख लो। अगेन ये फिर से नॉर्थ में पहुँच गया, Punjab, north west front province, Agra, Gangetic valley, यानी यहाँ पे आ गया महालवाड़ी। अब महाल का मतलब होता है ग्रुप ऑफ विलेजेस, यानी कि गाँवों का समूह, ठीक है। कॉमन थी जमींदार, यानी कि बीच का था ये। In the system the land was divided into mahals, each mahal comprises one or more villages. तो सबसे पहले 1822 में ही होल्ट मैकेंजी ने इंट्रोड्यूस किया था, फिर इसको थोड़े से बड़े लेवल पे 1833 में बेंटिक ने इंट्रोड्यूस किया, बस इतना समझ लो, ठीक है। तो 1822 भी हो सकता है, ज़्यादा चांसेस 1822 ही आने के हैं, ठीक है, और होल्ट मैकेंजी, और वो नहीं होता तो फिर 1833, ठीक। क्लियर है यहाँ तक सभी को? अगले ये आंसर तो दे दिया ना मैंने, कॉर्नवालिस, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, with which of the following pairs of number और कंपोजिशन इज करेक्ट। इनमें से कौन सा ये आपका पेयर सही है? Atomic number, number of protons. आधा घंटा लेट, हम्म, आधा घंटा लेट। मैं आज से देखूँगा तो क्या लास्ट लेक्चर से स्टार्ट करूँ या स्टार्टिंग से? स्टार्टिंग से, ठीक है, स्टार्टिंग से आप स्टार्ट करो, दैट वुड बी बेटर। चलो, तो अगर हम बात करें एटॉमिक नंबर, ठीक है, तो कोई मान लेते हैं एलिमेंट है ये, यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, तो कोई एलिमेंट ई है, ये इसको बोलते हैं एटॉमिक नंबर, ये होता है atomic mass. And you also know that कि जो एटॉमिक नंबर होता है is equal to number of electrons is equal to number of protons. Electrons are negatively charge, protons are positively charge particle. इनका, इसका एंटी पार्टिकल बता दो, इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल बता दो। और अगर हम बात करें तो किसी भी एलिमेंट का जो मास होता है वो उसके सेंटर पे रिसाइड करता है। ये हमारे रदरफोर्ड जी ने बोला था अपने जो alpha gold particle scattering experiment था उसमें कि सेंटर में रिसाइड करता है, that is equal to number of proton plus neutron. ये होता है उसका पूरा मास जो उसके सेंटर पे रिसाइड करता है, ठीक। और न्यूट्रॉन क्या होता है? न्यूट्रॉन हम कैसे निकालते हैं? न्यूट्रॉन निकालते हैं मास नंबर को एटॉमिक नंबर से घटा के। तो मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि mass number is equal to number of neutron, number of neutron plus atomic number, है ना, ये बोला जा सकता है ना।
तो mass number sum of number of neutron plus proton, वही सेम चीज़ है आपका, ठीक है। तो क्योंकि नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, अब ये एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर को तो चाहे तुम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बोल दो और चाहे नंबर ऑफ प्रोटॉन बोल दो, बात तो एक ही है ना। तो न्यूट्रॉन में चाहे तुम प्रोटॉन जोड़ दो चाहे इलेक्ट्रॉन, बात वही है। तो P प्लस एन वही आपका मास होता है जो सेंटर पर रिसाइड करता है, and atomic number is equal to number of protons. तो option number C will be the correct answer, third both one and two. और जल्दी से रिकॉल करिए आइसोटोप, आइसोबार, आइसोटोन और आइसोइलेक्ट्रॉनिक को। तो आइसोटोप, टोप क्या होता है मैं लिखूंगा नहीं, सब लिखा हुआ है हम लोगों का, ठीक है। Isotope same atomic number different atomic mass. जैसे हम, अ, यूरेनियम के आइसोटोप्स को कहाँ पे यूज़ करते हैं, न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन से परमाणु विखंडन में यूज़ करते हैं, ठीक है। आइसोटोप ऑफ आयोडीन को हम ग्वाइटर को ट्रीट करने में यूज़ करते हैं, कोबाल्ट को कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं, ठीक। आइसोबार की अगर बात करें, same mass number but different atomic number, उल्टा होता है आइसोटोप का, ठीक है। फिर अगर हम बात करें isotone, same neutron number, neutron number निकालते कैसे, मास नंबर में एटॉमिक नंबर को घटा के। आइसोइलेक्ट्रॉनिक का मतलब होता है सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जिसमें सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको हम आइसोइलेक्ट्रॉनिक बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है। और एंटी पार्टिकल इलेक्ट्रॉन का होता है पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन होता है इसका एंटी पार्टिकल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who has made history by becoming the first women, कहीं और नहीं ज़्यादा देखने को मिलता है। इंडियन वाइल्ड एस की बात करें, भी जगहों में पाया जाता है ये, और भी जगहों में पाया जाता है इंडियन राइनो, और भी जगहों में, डेजर्ट फॉक्स भी और भी जगहों में पाया जाता है, इसलिए ये यूनिक नहीं है। अब यहाँ पे मैं कुछ एंडेमिक स्पीशीज़ लिखता हूँ और आप गेस करिए कि वो कहाँ हूँ और आप गेस करिए कि वो कहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। एशियाटिक लायन टेल्ड मैकैक, ठीक है, लायन टेल्ड मैकैक और संगाई डियर, ठीक है, संगाई डियर और पिग्मी हॉग, ये कहाँ कहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो बात करें एशियाटिक लायन की, तो ये जो गिर फॉरेस्ट है गुजरात का, वहाँ पे। कश्मीर स्टैग तो भैया कश्मीर में ही मिलेगा, है ना। लायन टेल्ड मैकैक की बात करें, ये जो पश्चिमी घाट है ना, वेस्टर्न घाट, वहाँ देखने को मिलेगा। संगाई डियर, तुम्हें हिंट देता हूँ, floating lake, floating national park, recall करो जल्दी से। पिग्मी हॉग असम, असम से क्या याद आना चाहिए? असम से याद आना चाहिए Majuli island, Brahmaputra river, largest river in island. Assam से याद आना चाहिए इंडिया का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क यहाँ पे बन रहा है असम में, है ना। संगाई डियर की अगर बात करें तो ये हमें देखने को मिलता है लोकटक लेक में, ठीक, लोकटक लेक, या फिर केबुल लैमजॉ नेशनल पार्क भी आ सकता है, Keibul Lamjao national park. Which of the following do or does not come under the union list of the seventh schedule of the Indian Constitution? निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की संघ सूची में अंतर्गत नहीं आता है? दारू, देख रहे हो, नशीली शराब, कोई वैसी भी शराब होती है क्या <laughs> बिना नशीली भी? पोस्ट एंड टेलीग्राफ, डाक एंड तार हो सकता होती हो, ठीक है। Audit of the accounts of the states या फिर बैंकिंग। बताओ अप्पू सिंह, तुमको ज़्यादा पता होगा इसके बारे में। हम्म?
तो सही आंसर क्या होगा इसका? तो ऑब्वियस सी बात है, अब देखो मैंने आपको बताया था कि हमारा जो सेवन शेड्यूल है उसमें क्या बा, क्या बात करता है, division of powers between the centre and states. एक यूनियन लिस्ट है जिस जो उसमें सब्जेक्ट्स हैं, सौ से ज़्यादा सब्जेक्ट्स हैं, पहले कम थे अभी और बढ़ गए हैं जब से कॉन्स्टिट्यूशन बना तब से। स्टेट लिस्ट में घट गए, कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची में बढ़ गए हैं। यूनियन लिस्ट में वो सब्जेक्ट है जिस पे सिर्फ यूनियन लॉ बना सकता है, स्टेट लिस्ट में सिर्फ स्टेट लॉ बना सकता है, कॉन्करेंट में दोनों बना सकते हैं, लेकिन अगर यूनियन ने बना दिया तो यूनियन का प्रिवेल करेगा, वही ऊपर रहेगा, वही चलेगा। और फिर मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं है जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट यूनियन सब्जेक्ट पे लॉ बना सके, लेकिन ऐसे केसेस हैं, पांच केसेस बताए थे जहाँ पे यूनियन आपका सेंटर के जो स्टेट के जो सब्जेक्ट है उस पर लॉ बना सकता है। वो हमारे कौन कौन से केसेस हैं जहाँ पे दो या दो स्टेट से ज़्यादा बोल दें कि भाई हमसे हो नहीं रहा, हमारे लिए कर दो प्लीज़, या फिर कोई इंटरनेशनल ट्रीटी को एनफोर्स करने के लिए वो कर सकता है, या फिर नेशनल इमरजेंसी लगी, या फिर प्रेसिडेंट रूल लगा है, और या फिर राज्यसभा रेजोल्यूशन पास कर दे स्पेशल मेजोरिटी से कि भाई स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट बनाया जा सकता है। वो पांच केसेस थे, लेकिन एक्सेप्शनल केसेस हैं। तो अब यहाँ पे यूनियन लिस्ट में वो सब्जेक्ट होंगे जो इंपॉर्टेंट होंगे, है कि नहीं? एक सेकेंड। तो यूनियन लिस्ट में हमारे वो सब्जेक्ट होंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, जैसे कि डिफेंस हो गया, ठीक है, बैंकिंग हो गया जिसका पूरे कंट्री से लेना देना है। अगर बैंक गड़बड़ाया किसी स्टेट में तो पूरे बैंकिंग सिस्टम को अफेक्ट करके रख देता है, क्योंकि वो पूरा एक डोमिनो इफेक्ट चलता है फिर उसमें, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। बैंकिंग हो गया, और फिर रेगुलेटिंग अथॉरिटी भी हमारी आरबीआई है ना, तो डिफेंस हो गया, बैंकिंग हो गया, पोस्ट एंड टेलीग्राफ हो गया, ऑडिट ऑफ द अकाउंट्स. अब ऑडिट स्टेट का खुद खुद ही थोड़ी ना स्टेट कर लेंगे, वो तो फाइनेंस कमीशन करेगा इंडिया का, ठीक है। तो ये तीनों चारों जितने मैंने लिखे हैं ये सारे आपके यूनियन से हैं, ठीक है, यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट्स हैं। और इंटॉक्सिकेटिंग लिकर से दारू वारू का आपको पता है, अगर ठेका वेका लेना होता है तो <laughs> स्टेट गवर्नमेंट की ही देती है ना, है ना, राज्य सरकार ही देती है। और फिर अगर बात करें, अच्छा मैं एक मैं पूछ, पूछता हूँ, प्राइस कंट्रोल किस में आएगा? प्राइस कंट्रोल किस में आएगा? एजुकेशन किस में आएगा? ठीक, चलो यही, और मैरिज एंड डाइवोर्स किस में आएगा? मैरिज एंड डाइवोर्स। तो देखो आप सारे याद नहीं सकते हो कि इतने सौ से ज़्यादा तो आप सारे याद करोगे बैठ के यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट को। आपको बस ऐसे ही दिमाग लगाना है, जैसे इंटॉक्सिकेटिंग लिकर हो गया, पुलिस हो गया, हेल्थ हो गया, ये सारे किस में आएंगे? ये सारे आपके स्टेट लिस्ट में आएंगे। क्यों? क्योंकि ये छोटे छोटे मैटर्स हैं। लेकिन मुझे एक ऐसा यूटी बताइए जहां का पुलिस सेंटर कंट्रोल करती है, बताइए। तो ये तीनों कॉन्करेंट लिस्ट, समवर्ती सूची, कहाँ से लिए कॉन्करेंट लिस्ट, जल्दी से कमेंट में बताइए, ठीक। तो ये हमारा यूटी ऑफ दिल्ली, दिल्ली में पुलिस, लैंड और लैंड और पब्लिक ऑर्डर, ये जो तीनों हैं ये है सेंटर के हाथ में, एकमात्र ऐसा केस है, ठीक है। बाकी सारे स्टेट स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पे दिल्ली लॉ बनाता है, लेकिन ये तीन सब्जेक्ट हैं, पुलिस, लैंड एंड ऑर्डर और क्या मैंने बताया तीसरा, एक तो लॉ एंड ऑर्डर हो गया, पुलिस हो गया और लैंड हो गया, ये तीनों पे आपका यूनियन लॉ बनाता है, ठीक है। और कॉन्करेंट लिस्ट हमने लिया है कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से। कल से आई थिंक ऑस्ट्रेलिया से ही चालू है ना वो, क्या टेस्ट का कुछ चैंपियनशिप वगैरह है ना। Which of the following indicates the correct limit of marginal propensity to consume? निम्नलिखित में से कौन सा उपभोग करने उपभोग करने के सीमांत प्रवृत्ति यानी एमपीसी की सही सीमा को इंगित करता है? उपभोग है ये, ठीक है। तो ये मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम आप पहली बार पढ़ रहे हो? नहीं। याद आया कुछ? याद आया कुछ? If marginal propensity to consume is denoted by C, then government expenditure multiplier can be expressed as dash. कर चुके हैं क्वेश्चन, CGL का आया हुआ क्वेश्चन है इस बार का, और ये इस बार का CHSL का आया हुआ क्वेश्चन है। पहले इसको जरा आंसर बताइए, उसका बाद बताना। देखते हैं कितने लोगों को याद है, कितने लोगों ने रिवाइज़ किया, और अगर जिसने भी रिवाइज़ नहीं किया होगा ना, फिर देखना तुम अभी। हम्म, अच्छा, ए आंसर आ रहा है, बहुत सही, जल्दी आंसर दो, वन अपॉन सी, बहुत सही, ध्यान रखना इसके बिल्कुल। कुछ लोगों का आंसर सही आया, जानवी का सही आया है, और स्टडी व्लॉग का मेरे शिफ्ट का है नाइन्थ दिसंबर, नाइन्थ दिसंबर का ये CGL का, ठीक है। One upon one minus C, marginal propensity to consume क्या होता है कि चेंज इन इनकम किस तरह से अफेक्ट कर रही है चेंज इन कंजम्पशन को, कंजम्पशन को, ठीक। तो आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। याद रखना जो आपका मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है वो ज़ीरो से बड़ा होगा और एक से छोटा होगा, ठीक है, क्योंकि ये एक रेशियो है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आंसर होगा, ठीक है। अब इनफाइनाइट कब होगा? जब डिनोमिनेटर ज़ीरो होगा। आपको लगता है कि इतना भयंकर चेंज होगा कि वो ज़ीरो हो जाएगा? नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा, और ये ज़ीरो कब होगा? जब न्यूमरेटर न्यूमरेटर ज़ीरो हो जाएगा तो वो भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये भी पॉसिबल नहीं कि भाई माइनस में हो जाए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे आंसर होगा, जीरो से लेके वन के बीच में होता है। Which of the following constellation is also called as hunter? निम्नलिखित में से किस नक्षत्र को शिकारी के नाम से भी जाना जाता है? वाओ, शिकारी। कॉन्स्टिलेशन की अगर बात करें तो कॉन्स्टिलेशन क्या होता है? ग्रुप ऑफ स्टार्स, तारों का एक समूह, ठीक है, ग्रुप ऑफ स्टार्स। अब पता नहीं तारों बोलता हूँ तो नेहा कक्कड़ की याद आ जाती है, पता नहीं क्यों, ठीक है। तो हंटर की अगर बात करें तो हंटर हम जानते हैं ओरियन को। अच्छा, उर्सा मेजर को इंडिया में किस नाम से जानते हैं बताओ? उर्सा मेजर जो कॉन्स्टिलेशन है इसको हम इंडिया में किस नाम से जानते हैं? लार्जेस्ट कॉन्स्टिलेशन का नाम बताओ, ठीक है। अब तुम्हें पता है कि जितने भी अभी जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना, लार्जेस्ट कॉन्स्टिलेशन हो गया, जैसे एक क्वेश्चन आया था brightest star of Orion constellation, ब्राइटेस्ट स्टार का नाम बताओ इस कॉन्स्टिलेशन का, ओरियन का। ये भी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो उर्सा मेजर की अगर बात करें तो इसको जानते हैं सप्तऋषि। और लार्जेस्ट कॉन्स्टिलेशन की अगर बात करें ये होता है हाइड्रा। जरा मुझे ये बताइए, हाइड्रा एक आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होता है, किस तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्यों याद आया? क्योंकि उस पर अभी आज के आपके इसमें क्वेश्चन है, ठीक है। तो अभी बताएंगे तुम्हें वहाँ पे हाइड्रा किस तरह का करता है। वो हाइड्रा अलग है, ये हाइड्रा अलग है। ब्राइटेस्ट स्टार की अगर बात करें, रीगल, ये रट लेना, ऐसा नहीं कि दिमाग में है, बिल्कुल रैंडम दिमाग में आया, लेकिन ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और अगेन आपको डाउट हो तो शिफ्ट के सहित आपको बता दूंगा ये, ठीक है। अगर कॉन्स्लेशन आया तो ये जो कॉन्स्लेशन से क्वेश्चन आया है वो करवाना मेरा फ़र्ज़ है, और वो मैंने फ़र्ज़ निभाया, आपका फ़र्ज़ है कि आप उसको रिवाइज़ करें। तो फ़र्ज़ी पना ना करें और फ़र्ज़ को निभाएं। इन विच फोक डांस डाफली, घुरलियो और खंजरी आर यूज्ड, झूमर, डांडिया, कलबेलिया या फिर धिमसा। किसमें हम इनको यूज़ करते हैं? डफली, घुरलियो, खंजरी, और इसमें आपकी वो भी यूज़ होती है, वो क्या होती है, क्या बजाते हैं किसी की जब लगा देते हैं तो क्या बजाते हैं? पुंगी, हाँ पुंगी, पुंगी भी बजाते हैं, ठीक है। ये आपका है कलबेलिया, जो कौन करता है? जो हमारे स्नेक ट्राइब करती है राजस्थान की, है ना। घूमर भी राजस्थान का है, लेकिन झूमर हरियाणा का है। डांडिया आप जानते हैं गुजरात का, और धिमसा कहाँ का है जरा बताइए जल्दी से, धिमसा कहाँ का है? ओ से नाम चालू होता है स्टेट का। और बस आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उड़ीसा का है आपका। Mohiniyattam belongs to dash in India, takes its name from the celestial enchantress Mohini. किससे आप कहाँ से बिलोंग करता है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया। तो केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर उड़ीसा। तो I think super easy question है। मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का। और अगर बात करें मोहिनीअट्टम से हमने क्या क्या याद किया था, तो इसके एक्सपोनेंट याद किए थे सबसे पहले। तो इसके एक्सपोनेंट याद करो, कैसे याद किए थे? हम्म आ, किसके कान में सुनाया था हम लोगों ने? गोपी के कान में। तो गोपिका वर्मा, गोपी के कान में सुना, कान से कनक रेले, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं कनक रेले। सुना से सुनंदा नायर, ठीक है, सुनंदा नायर। ये सब हमारे मोहिनीअट्टम के। कुछ और भी हैं जैसे पल्लवी कृष्णन, आपको याद होना चाहिए, पल्लवी कृष्णन हो गई हमारी। और एक विजय लक्ष्मी जी भी हैं, ठीक है, विजय लक्ष्मी। और मोहिनीअट्टम जो हमारा डांस है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं मोहिनीअट्टम, तो ये मोहिनी वर्ड से आया है। मोहिनी कौन है थे? मोहिनी हमारा एक मतलब एक फीमेल अवतार विष्णु जी के, फीमेल अवतार ऑफ गॉड विष्णु, ठीक है। तो ये विष्णु जी को डेडिकेटेड डांस है।
इसके बारे में हमें थोड़ा सा नाट्यशास्त्र में तो आ, मतलब एक्सप्लिसिटली मेंशन नहीं है, थोड़ा पता चलता है, लेकिन एक्सप्लिसिटली ये मेंशन है हुआ पहली बार व्यवहार माला। और ज़रा मुझे ये बताइए क्या मैं इसके बारे में आपको पढ़ा चुका हूँ कि नहीं? I think मैं पढ़ा चुका हूँ व्यवहार माला किसने लिखी थी, ये I think question आया था सीजीएल में। तो ये एम नारायण नंबूदरी ने, ठीक है, एम नारायण नंबूदरी, इन्होंने ये व्यवहार माला लिखी थी। ये एक तरह का ये याद रखिएगा सोलो डांस है और ये लास्ट स्टाइल पे बेस्ड है मोस्टली। लास्ट स्टाइल क्या होती है? लास्ट स्टाइल मतलब जहाँ पे एक सॉफ्ट टोन में डांस किया जाता है। एक तो होता है ना कि बहुत ही प्रचंड टाइप का जो डांस होता है ना, ये सॉफ्ट टाइप का डांस होता है लास्ट स्टाइल, लास्ट स्टाइल जो फीमेल अवतार ऑफ विष्णु का, फीमेल अवतार को फीमेल को डिपिक्ट कर रहा है तो सॉफ्ट स्टाइल को ही डिपिक्ट कर रहा होगा, ठीक है। जंगली टाइप तो मेल ही थोड़े से होते हैं, ठीक है। और अगर बात करें, एक और था, ठीक है, एक गोश यात्रा करके भी लिखा था, गोश यात्रा, इसको भी थोड़ा याद कर लेना। कंचन नाम्बियार, इन्होंने लिखा था, कंचन नाम्बियार ने। इसमें भी हमें मोहिनीअट्टम के बारे में देखने को मिलता है, लेकिन व्यवहार माला को मत भूलिएगा। Which of the following is an exogenic force? निम्नलिखित में से कौन सा एक बाहरजेनिक बल है, बाहर से लगता है? लैंडस्लाइड, विंड, वोल्केनो या फिर अर्थक्वेक। सुपर इजी क्वेश्चन है, बस नाम पकड़ो उसका, इसकी बात कर रहा है। एक्सोजेनिक, एक्सो का मतलब क्या होता है? बाहर वाला। अब जो परमार ऑफिसर्स पे क्लास लिए होंगे 9:30 वाली, उनके लिए तो ये उड़ा देंगे फूंक मार के, उनके लिए तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। दो तरह के फोर्सेस होते हैं जो हमारे अर्थ में लगते हैं, एक होते हैं एंडोजेनिक फोर्सेस कहलाते हैं जो अंदर लगते हैं, और दूसरे कहलाते हैं एक्सोजेनिक जो बाहर लगते हैं, ठीक। इसमें कौन-कौन से हमारे फोर्सेस आते हैं? इसमें हमारे फोर्सेस आते हैं जैसे कि अर्थक्वेक, भूकंप अंदर ही आ रहा है ना, वोल्केनो अंदर से ही निकल रहा है ना, प्लेट मूवमेंट, जो प्लेट मूवमेंट हो रहा है लिथोस्फेरिक, जो हमारी प्लेट मूवमेंट कर रही है, प्लेट मूवमेंट अंदर ही, अंदर ही मूवमेंट हो रहा है ना, ठीक। एक्सोजेनिक में हवा बाहर चल रही है ना, बारिश बाहर हो रही है ना। अब रेन की इससे अच्छा है मैं लिख दूँ प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन क्या होता है? प्रेसिपिटेशन होता है जो चीज़ आपका कंडेंस हो गया है ऊपर, वो नीचे गिर रहा है, अर्थ सरफेस पे फिर से वापस लौट रहा है। वो पानी के फॉर्म में लौटता है तो रेन बोल देते हैं, बर्फ़ के फॉर्म में गिरता है तो उसको हिल स्टोन या फिर स्लीट के फॉर्म में गिर, गिरता है, या फिर अगर मान लेते हैं, एक सेकंड, या फिर हो सकता है कि वो कंडेंस हो रहा हो, ठीक है। तो प्रेसिपिटेशन के डिफरेंट फॉर्म्स हो सकते हैं, इस वजह से प्रेसिपिटेशन लिखना सही रहेगा, ठीक है। विंड हो गया, प्रेसिपिटेशन हो गया, जो भी बाहर लग रहे हैं, ठीक।
मुझे एक चीज़ अच्छा ये बताइए कि सारे एक्सोजेनिक फोर्सेस का एक कारण है बस, ओनली वन सोर्स, उस सोर्स का नाम बता सकते हैं? एक करोड़ रुपए दूंगा, अभी यहीं फेंक के मारूंगा, तुम्हारे घर में गिरेगा सीधे। ओनली वन सोर्स होता है इसका, वो कौन होता है? अब ध्यान ये रखना कि जितने भी हमारे रिलीफ फीचर्स हैं हमारी अर्थ सरफेस पे, हिमालय देखते हो तुम, अरावली देखते हो, इन दोनों कंपेयर करते हैं, वो रिजल्ट होते हैं एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक के। जहाँ पे एंडोजेनिक फोर्सेस ज़्यादा होते हैं एक्सो से, वहाँ पे हमें हाइट बढ़ती हुई नज़र आती है। हिमालयाज अभी भी बढ़ रहे हैं, हर साल एक दो सेंटीमीटर बढ़ रहे हैं वो। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एंडोजेनिक एक्सोजेनिक दोनों कर रहे हैं, लेकिन एंडो जो कि ये एक्चुअल में माउंटेन बिल्डिंग और कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग होती है, यानी चीज़ों को बिल्ड करते हैं, ये बनाते हैं, ये बिगाड़ते हैं, ये ब-, वो बनाते हैं, ये बिगाड़ते हैं, ठीक है। अब बन एंडो और एक्सो दोनों पे काम कर रहे हैं। जैसे कि हमारे अराउंड, जैसे हमारे अराउंड ऐसे कुछ तत्व हैं जो हमें सपोर्ट करते हैं, हमारे करियर में हेल्प करते हैं हमें आगे बढ़ने में। कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो नहीं चाहते हम आगे बढ़े, और कुछ ना कुछ जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, रील्स हो गई, ये वैसे ही तत्व हैं जो हमें नहीं बढ़, वो एक्सोजेनिक फोर्सेज हैं जो हमें बिगाड़ने पे लगे हुए हैं। अब वो डिपेंड करता है कि एंडोजेनिक ज़्यादा काम कर रहे हैं कि एक्सोजेनिक। एंडोजेनिक काम कर रहे हैं तो आगे बढ़ोगे, और एक्सोजेनिक ज़्यादा काम कर रहे हैं तो पीछे हटोगे। काम दोनों कर रहे होंगे, बस हिमालय में एंडोजेनिक ज़्यादा काम कर रहे हैं और इसमें अरावली में एक्सोजेनिक ज़्यादा काम कर रहे हैं, इसलिए इसकी इतनी हाइट नहीं है। और इसका ये जो सोर्स है ना, ये है हमारा सन। अब भाई सूरज, अगर सूरज रहता है तो तभी तो हवा चलती है, सूरज से कैसे हवा चलती है? अरे बताए थे ना तुम्हें, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती है। और हाई प्रेशर लो प्रेशर कैसे क्रिएट होता है? डिफरेंट अमाउंट ऑफ हीटिंग, या फिर डिफरेंट, या फिर डिफरेंशियल हीटिंग, डिफरेंशियल इंसोलेशन। जहाँ पे कम हीट हो रहा है हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, जहाँ पे ज़्यादा हीट हो रहा है जैसे फॉर एग्जांपल इक्वेटोरियल रीजन, तो हाई से लो में विंड चलती है। अब बारिश भी तभी होती है ना कि भाई जब से सूरज की धूप पड़ी, ठीक है, रोशनी पड़ी, धूप पड़ी, तो ये इवापोरेट होगा, फिर यहाँ पे कंडेंस होगा बादल के फॉर्म में, और फिर से प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में फिर से नीचे आ जाएगा। क्लियर हो गया? अब बताओ, है आसान एकदम? कहाँ गए विंड भाई साहब? ख़त्म। लैंडस्लाइड हो रही है। अब बोलोगे सर ये तो एक्सोजेनिक है, बाहर टूट रहा है। अरे भैया बाहर तो टूट रहा है, लेकिन किस वजह से लैंडस्लाइड हो रही होगी? क्योंकि अंदर प्लेट का मूवमेंट हुआ होगा, जैसे अर्थक्वेक आती तब होती है ना लैंडस्लाइड, तो वोल्केनो अंदर हो रहा लैंडस्लाइड तो तभी आती है ना। और एक चीज़ याद रखना कि इनको हम बोलते हैं, इसको हम कलेक्टिवली बोलते हैं डाइस्ट्रोफिज्म, ठीक है, डायस्ट्रोफिज्म बोलते हैं। जो एंडोजेनिक प्रोसेसेस होते हैं कलेक्टिवली इनको डायस्ट्रोफिज्म बोल देते हैं, और इनको कलेक्टिवली हम बोल देते हैं डेन्यूडेशन। ये भी डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे कि एक होते हैं आपके ओरो, ओरोजेनिक। ओरोजेनिक वो होते हैं, अब ओरो वर्ड लगा है, ओरो का रूट वर्ड किसका जरा बताओ, याद करो ओरोग्राफिक रेनफॉल जो माउंटेन की वजह से हो रही थी, तो जिसकी वजह से माउंटेन बनते हैं उसको ओरोजेनिक बोलते हैं, जिसकी वजह से कॉन्टिनेंट बनते हैं उसको एपीरोजेनिक बोलते हैं। लेकिन उतना डीप में हमें नहीं जाना है। Which of the following is not correct regarding the Pacific Ocean? प्रशांत महासागर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? आप जरा स्टेटमेंट पढ़िए और आंसर बताइए कि इनमें से कौन सा सही नहीं है रिगार्डिंग दी पैसिफिक ओशन।
जल्दी से। तपस्या यादव माउंटेन, बिल्कुल, जानवी माउंटेन, माई एम। आंसर क्या होगा इसका? जल्दी से कमेंट करो, जल्दी से स्टेटमेंट पढ़ो। तो आंसर क्या होगा? अब देखो एनालाइज करते हैं। The Pacific Ocean is perfectly oval in shape. ये कैसा वर्ड है, मुझे कमेंट बताओ, ये कैसा वर्ड है? Asia, Australia, North and South America surrounded, बिल्कुल ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, इधर पे ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, और इधर पे हमारा पूरा एशिया, जापान, फिलीपींस, ये सब है। तो पूरा ये क्या है? पैसिफिक ही तो है, प्रशांत महासागर ही तो है। तो बिल्कुल सही है, गलत पूछा है। मरियाना ट्रेंच बता चुका हूँ, डीपेस्ट पॉइंट है, और यहीं पे हमें चैलेंजर डीप देखने को मिलता है। मरियाना ट्रेंच पे चैलेंजर डीप, जो कि डीपेस्ट पॉइंट है, मैं बता चुका हूँ आपको पैसिफिक ओशन में। The Pacific Ocean is the largest ocean. बिल्कुल, पैसा बताया होगा तुम्हें, पैसा बताया था कि नहीं? हम्म? पैसा, ठीक है, पैसा मतलब पी से पैसिफिक प्रशांत, ए से अटलांटिक, आई से इंडियन ओशन, एस से सदर्न ओशन और ए से आर्कटिक। ये है आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर में। तो सबसे बड़ा कौन सा हुआ? पैसिफिक हुआ। सबसे बड़ा है, सबसे डीपेस्ट है। ये मुझे बताइए कि आपको <laughs> नाम में ही है, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज, वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज या फिर चेन कहाँ देखने को मिलेगी, किस ओशन में देखने को मिलेगी? एंडीज मत बोल देना, एंडीज है लेकिन कॉन्टिनेंट में, साउथ अमेरिका में। मैं बोल रहा हूँ कि लैंड और वाटर दोनों में। चलो मैंने बोल दिया पानी में, कौन से पानी में, कौन से ओशन में, ये बता दो, ठीक है, और उस रिलीफ फीचर का नाम बता दो। अब ये जो परफेक्टली है ना, ये एक एक्सट्रीम कीवर्ड है कि परफेक्ट ओवल शेप में, मतलब अंडा एकदम अंडा बन रहा है, मतलब अंडा निकाल के फोड़ के खा लो, इतना ओवल है वो, ऐसा तो है नहीं। परफेक्टली एक एक्सट्रीम कीवर्ड हो गया ना। All, always, never, none, all, ये सब कैसे हैं? एक्सट्रीम कीवर्ड्स हैं, गलत हैं, हमेशा नहीं, लेकिन पहले नॉलेज का यूज़ करो, देन ट्रिक्स का यूज़ करो, ठीक। वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट माउंटेन या फिर रेंज हम बोल सकते हैं मिड अटलांटिक रिज, जो अटलांटिक ओशन में हो जाएगी आपकी, ठीक है, मिड अटलांटिक रिज। और यहीं पे देखने को मिलता है हमें सरगैसो सी, ठीक है, जो कि कहलाता है सी विदाउट बॉर्डर्स।
सी विदाउट बॉर्डर्स, है ना। और पैसिफिक में ही हमें अल नीनो इफेक्ट भी देखने को मिलता है, जो है एक्सटेंशन एक वार्म इक्वेटोरियल करंट का, ठीक है। अटलांटिक थोड़ा सा एस शेप में है, है ना। चलो एक क्वेश्चन पूछता हूँ, पैसिफिक ओशन, पैसिफिक को आर्कटिक से कौन सा स्ट्रेट है जो जोड़ता है? कौन सा स्ट्रेट है, कौन सा जलडमरूमध्य है जो पैसिफिक ओशन को आर्कटिक ओशन से जोड़ता है? देखते हैं कितने लोगों को याद है। हिंट देता हूँ, बी से नाम चालू होता है। Jabalpur is located on the banks of which of the following rivers? Jabalpur निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा, गोदावरी, चंबल या फिर नर्मदा? बताओ, मतलब नर्मदा। तो जबलपुर की अगर बात करें तो जबलपुर है आपका कहाँ पे? पहले मैं इसका आंसर बता देता हूँ। तो ये स्ट्रेट है कौन सा? बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है, बेरिंग जलडमरूमध्य। तो जबलपुर है आपका नर्मदा पे, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ सही आंसर होगा। और एमपी में पड़ता है। गंगा के तट पे कौन है? हम्म, वाराणसी है, पटना है, सबसे बड़ा महानगर मेरा कानपुर भी है, ठीक है, ये सबसे बड़ा महानगर आ चुका है, ठीक है। ये मत सोचना कि कानपुर से इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा लाइमलाइट कर रहे हैं, ठीक है कर रहे हैं, लेकिन आ, बड़ा महानगर है ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। गोदावरी के तट पे आपका फेमस नासिक है, जहाँ पे आपका कुंभ भी लगता है। और अगर बात करें, यहाँ पे मैं कुछ लिखता हूँ, एक क्वेश्चन में लिखूंगा और जिसका इसने आंसर दे दिया, अभी बता रहा हूँ सीधे पाँच करोड़ घर में लैंड कर जाएंगे अगर इसका आंसर तुमने दे दिया। ये क्वेश्चन CHSL 2020 में आया था। कोल्हापुर किस नदी के किनारे? कोल्हापुर बताओ, ठीक है। अच्छा ये बताओ लंदन किस नदी के किनारे, ये बता दो जल्दी से। पेरिस किस नदी के किनारे है? अब मैं आगे लिखूंगा नहीं, सिर्फ बोलूँगा। हैदराबाद मूसी नदी के तट पे है, है ना। तो अगर कोल्हापुर की अगर बात करें तो कोल्हापुर है आपका, देखते हैं कितने लोगों ने बताया। हम्म, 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 हम्म। और भाई सेशन को लाइक वाइक भी कर दो सभी लोग, हाँ ना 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 रहने दो एक साल से। <laughs> बताओ जल्दी से। थेम्स, थेम्स नहीं बेटा, वो ऊपर कुछ लिखा है ना कोल्हापुर, उसका बताओ जल्दी से। नहीं पता किसी को, बस इसी वजह से तो तुम लोग लूज आउट कर जाते हो, नहीं तो तुम लोग अभी पाँच करोड़ मिल जाता है। ये है आपका पंचगंगा, याद रखना, ठीक है, पंचगंगा। लंदन तो थेम्स में है, ठीक है, थेम्स में है, और पेरिस सीन में है। पेरिस को सुनते ही पता नहीं क्यों हनी सिंह की याद आ जाती है, पता नहीं। Which of the following river does not drains into Arabian Sea? निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं गिरती है? तापी, पेरियार, इंडस या फिर वैगई। इसका भी आंसर मैं देखना चाहता हूँ, क्या आंसर दिया तुमने।
अरेबियन सी अरब सागर में ड्रेन नहीं करती है। आंसर बताओ जल्दी से इसका। सर दिल्ली पुलिस के लिए भी है क्या? अरे सारे एग्जाम के एसएससी के लिए है, आप करो तो फिर मुझे आके बताना। अब पता नहीं तुम लोग क्यों लगता है कि दिल्ली पुलिस के लिए नहीं है, हैं? इंडस इंडस इंडस, बस यही सुन के ना मज़ा आ गया, दिल को तसल्ली हो गई। बड़े मेहनत से क्वेश्चन फॉर्म किए थे ये और सफल रहा, सफल रहा। पेरियार, इंडस, मज़ा आ गया एकदम देख के। अब समझो बेटा, हैं ये इंडिया है, ये अरेबियन सी है, ये बे ऑफ बंगाल है, ये इंडस है, ये आई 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 कराची में गिर गई, क्या है? अरेबियन सी है, फंस गए, फंस गए इंडस, ठीक है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का पता नहीं आया हो कि नहीं, लेकिन ये मैंने अभी मतलब खुद ही बनाया था। कुछ क्वेश्चन है जो मैं खुद बीच बीच में बनाया था, जो मुझे लगता है ऐसे कि कुछ रिप्लाई, जैसे इसकी जगह एक ये क्वेश्चन था कि कथक कहाँ का है। अब ये तो तुमसे पूछ लेता, इससे अच्छा मैंने ये पूछ लिया कि कौन सा ड्रेन नहीं करता है, तो ये समझिए ना, पता सबको है, मुझे पता है, ये सबको पता है कि इंडस ड्रेन करती है, लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको लगता है इंडस तो यहाँ पे है, यहाँ पे अरेबियन सी में तो बस उनको ये पता है नर्मदा तापी, बस दो चीज़ें पढ़ रखी, नर्मदा तापी, उनको लगता है इंडस तो कभी ख्याल में नहीं आती है, ठीक है। तो ये अरेबियन सागर अरब सी में गिरती है। वेस्टर्न में हमारी और कौन सी नदियाँ हैं? केरल में आते हैं, केरल में हमें पेरियार और भरतफूजा देखने को मिलती हैं, ठीक है, पेरियार और भरतफूजा, ये भी आपकी जो वेस्टर्न साइड में फ्लो होती हैं वो गिरती हैं अरेबियन सी में। जो लोग वैगई आंसर दे रहे थे, पेरियार तो समझ गए ना, पेरियार नहीं होगा। अभी मैं चाहता इसको और टफ बनाने के लिए पेन्नर रख देता ऑप्शन में, पेन्नर में भी कंफ्यूज होते हैं। पेन्नर कहाँ की नदी जरा बताओ। तो वैगई यहाँ तमिलनाडु में है, सबसे सदर्न मोस्ट रिवर है इंडिया की। कहाँ गिर रही है? बे ऑफ बंगाल में। सबसे सदर्न मोस्ट रिवर है, कावेरी के भी नीचे है, याद रखना, जैसे कावेरी ये है तो कावेरी के भी नीचे है हमारी वैगई। और अगर बात करें पेन्नर, तो ये नदी है इंडिपेंडेंट है, जैसे पेरियार इंडिपेंडेंट है, किसी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, भरतपुझा किसी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, वैसे पेन्नर भी आंध्रा की है और ये ऐसे बहती है यहाँ पे, ठीक है, ये आंध्रा की है। ये कौन सी नदी है? पेन्नर, ठीक है, पेन्नर आंध्र प्रदेश की नदी है ये, इंडिपेंडेंट। तो पेरियार केरल की है जो अरब सागर में गिर रही है, पेन्नर ईस्टर्न फ्लोइंग है जो बे ऑफ बंगाल में गिर रही है। तो आंसर क्या होगा? Does not drains into Arabian Sea Vaigai, क्योंकि ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर रही है, ठीक है, क्लियर है। ट्वेंटी पे आते हैं। Which of the following shortcut key is used to move the cursor one word to the left in the M S Word 365? M S Word 365 में कर्सर को एक शब्द बाईं की ओर ले जाने के लिए इनमें से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? Control plus page up, control plus left arrow key, shift plus left arrow key, या फिर शिफ्ट प्लस पेज अप। जल्दी से बताइए। कर्सर को one word to the left, हाँ, तो अब आप इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? देखो, कंट्रोल पेज अप, ये आपका जो कर्सर है ना, it moves the cursor one page up, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, one word to the left, page की बात नहीं हो रही है, वर्ड की बात हो रही है, ठीक है। कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो की, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। शिफ्ट प्लस लेफ्ट एरो की अगर बात करें, ये हाईलाइट कर देता है टेक्स्ट, टेक्स्ट को, highlight the text to the left of the cursor, to the left, जो लेफ्ट ऑफ द कर्सर में पूरा टेक्स्ट है उसको हाईलाइट कर देता है ये आपका। शिफ्ट प्लस पेज अब क्या करता है, it moves to the next page. Next page कौन सा, जो ऊपर वाला है, ठीक है। और पेज डाउन कर दोगे तो नीचे वाले में चले जाओगे, नेक्स्ट पेज, ठीक है। तो answer control plus left arrow key हो गया आपका। अगले क्वेश्चन पर आते हैं twenty first. According to the law of demand the consumers demand for a good must be dash. बताओ कि अकॉर्डिंग लॉ ऑफ डिमांड के अकॉर्डिंग कंज्यूमर के डिमांड फॉर अ गुड। अब यहाँ पे एक और आप नया कॉन्सेप्ट आप सीखने वाले हैं, जल्दी से बताइए सर। आप फेस दिखा दो बस, अभी रुको, कैमरा लाओ भाई, लगाओ सामने, अभी भी दिखाते हैं तुमको, रुको अभी बस इसका आंसर दो, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू लॉ दिखाया था ना, दिखाया था ना एक मई को मैंने बोला था ना कि फर्स्ट मई को फेस रिवील होगा, और किया भी था। अब तुम लेट हो तो मैं क्या करूँ, है ना। फिर कभी एक मुहूर्त निका-, निकलेगा और उस दिन फिर दिखाया जाएगा, है ना। लेकिन मुंह दिखाई में जब तक तुम लोग कुछ दोगे नहीं ना, तब तक नहीं दिखाया जाएगा। तुम लोगों ने पिछली मुंह दिखाई में कुछ दिया नहीं, इसलिए जो है मुंह दिखाई अभी तक पेंडिंग है। खैर अभी इस पे आते हैं। अब ध्यान से समझना जो यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ, law of demand and supply किस तरह से काम करता है। देखो दो चीज़ें हैं, एक तो है, अ, डिमांड और प्राइस। डिमांड कौन करता है? कंज्यूमर। कंज्यूमर क्या चीज़ देखता है जब वो किसी चीज़ को खरीदता है? अफोर्डेबिलिटी। क्लियर। अब प्राइस अगर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा डिमांड करोगे कम? कम। और अगर कम प्राइस होगा तो ज़्यादा डिमांड करोगे। कैसा रिलेशन बनेगा? इनवर्स रिलेशन बनेगा। क्लियर है? तो ये इतने से ही आंसर हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा और यहाँ पे आपको समझा देता हूँ। वहाँ पे लॉ ऑफ डिमांड की बात हो रही थी। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, एक होता है क्वांटिटी, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ क्वांटिटी लिख लो, क्वांटिटी और प्राइस। तो क्वांटिटी डील करता है सप्लाई से, या क्वांटिटी, या फिर यहाँ पे सप्लाई भी लिख सकते हो। इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ डिमांड, इसको बोलते हैं लॉ ऑफ डिमांड, और ये क्या हो जाएगा, लॉ ऑफ सप्लाई। अब सप्लाई कौन करता है, जो प्रोड्यूसर होता है। कंज्यूमर को तो देख लिया वो डिमांड करता है, सप्लाई, सप्लायर जो होता है वो क्वांटिटी प्रोड्यूस करता है। अब वो क्वांटिटी किस हिसाब से प्रोड्यूस करेगा, देखो प्राइस अगर बहुत ज़्यादा होगा, अगर मान लो कि मुझे पता है कि भाई ये चीज़ गन्ने का दाम मतलब बहुत हाई चल रहा है, या फिर आलू का रेट जो है बहुत हाई चल रहा है, तो मैं ज़्यादा उगाऊंगा कि कम उगाऊंगा? भाई ज़्यादा उगाऊंगा क्योंकि ज़्यादा पैसा मिलेगा मुझे। तो यानी कि मैंने प्राइस बढ़ाया, क्वांटिटी भी बढ़ गई, प्राइस घटा तो क्वांटिटी भी घट जाएगी, यानी कि डायरेक्ट रिलेशन होता है। तो फिर हम ये पढ़ते हैं कि भाई ऐसा तो हो नहीं सकता है कि भाई प्राइस बहुत ज़्यादा है, क्यों ज़्यादा है? तो प्राइस बहुत ज़्यादा तो लोग खरीद भी तो नहीं रहे होंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो गया, एक्सेस में प्रोडक्शन हो गया। पहले वाले केस में क्या था, प्राइस अगर मान लेते हैं बहुत कम हो गया तो डिमांड बहुत ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन ये तो सप्लाई करेंगे नहीं, तो भाई सारी चीज़ें इक्विलिब्रियम पे आके टिकती हैं, तो जहाँ पे दोनों क्रॉस करते हैं उसको इक्विलिब्रियम बोलते हैं। अब यहाँ पे हमसे लॉ ऑफ डिमांड की बात हो रही थी, यानी कि हम सप्लाई को नहीं देखेंगे, हम किसको देखेंगे, प्राइस को। तो प्राइस कैसा रिलेटेड था, इन्वर्सली रिलेटेड था, तो ऑप्शन नंबर सेकंड आंसर हो जाएगा। ठीक, क्लियर हो गया सभी को? तो इन्वर्स वाला कौन सा है और डायरेक्ट रिलेशन वाला कौन सा है। Which of the following was the capital of the Pandya? Super easy question है, कितनी बार कर चुके हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सी पांड्या की राजधानी है? ठीक है, अब आपको बताना है, ये तो आसान क्वेश्चन है तुम्हारे लिए। तीन चीफ्स जो थे संगम एज में, उनका नाम क्या था? जो तीन संगम्स हुए थे उनको क्या बोलते हैं? और एक हमारा तमिल टेक्स्ट या फिर तमिल लिटरेचर कंपोज हुआ था दूसरे संगम में, उसका नाम क्या था? ये जल्दी से आपको बताना है। कैपिटल तो सभी जानते हैं मदुरई, ये आपका है पूरा, देख सकते हैं यहाँ पे चेराज हैं, यहाँ पे चोलाज हैं, पांड्याज हैं, इनको संगम पीरियड बोलते हैं। ठीक है, तो पांड्याज की, की कैपिटल तो मदुरई थी। चोला की क्या थी? तो चोला की यहाँ पे मैंने आपको बताया था कावेरी पट्टनम, है ना, कावेरी पट्टनम, जिसको हम पुहड़, सिटी ऑफ पुहड़ भी बोलते हैं। ठीक है, उरायूर भी कैपिटल याद रखना थी, तंजावुर या फिर तंजौर भी बोलते हैं, तंजावुर, तंजौर। फिर बाद में राजेंद्र चोला ने गंगई कोंडा चोलापुरम यहाँ पे स्थापित किया, तो उसको बनाया था कैपिटल। तो ये याद रखना है। सबसे पहले कावेरी पट्टनम पुहर, जो हमारे विजयालया जी जो फाउंडर थे डायनेस्टी के, उन्होंने वो किया था। पांड्या का अभी तक कोई मतलब श्योर है नहीं कि भाई कौन फाउंडर थे, इसलिए इसके फाउंडर हम पढ़ते नहीं हैं। चेरा की अगर कैपिटल की बात करें तो चेरास की क्या कैपिटल थी? तो इनकी वंची, मुजरी और वंची, ठीक है। I think अभी जो यूपीएससी का पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, मुजरी, टोंडी, कड़कई, ये आर these are what, तो ये पोर्ट हैं आपके, ठीक है, ये these are ports, बंदरगाह जो यहाँ पे मुजरी टोंडी से आपको ये संगम एज में जो देखने को मिलते थे, ठीक। तो थ्री चीफ्स मुवेंदर, थ्री संगम्स मुच्छ तोलकापियम, है ना, तोलकापियम। पहला और तीसरा वाला कहाँ हुआ था? संगम मदुरई में ही हुआ था। और, और ऐहोल पिलर इंस्क्रिप्शन याद आना चाहिए, किसका था? तो पुलाकेसिन टू का। किसने कंपोज किया था? रवि कृति ने, है ना, रवि कृति। और कुछ, और कुछ नहीं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Which of the following is not an asexual form of reproduction in plants? निम्नलिखित में से कौन सा पौधों में प्रजनन का अलैंगिक रूप नहीं है? रिप्रोडक्शन क्या होता है? रिप्रोडक्शन होता है जहाँ पे ऑफस्प्रिंग, नए ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के। जैसे कि हम अपने मम्मी पापा से आए, हमारे मम्मी पापा, दादा दादी, नाना नानी, ऐसे, ठीक है, ठीक है, हमारे बच्चे होंगे, तो ये क्या हो रहा है? ये रिप्रोडक्शन हो रहा है। ऐसे ही एनिमल्स में भी होता है, ऐसे छोटे छोटे सूक्ष्म जीवों में भी होता है, इसको हम बोलते हैं रिप्रोडक्शन। अब जो रिप्रोडक्शन है वो दो तरह का होता है। जो ये रिप्रोडक्शन है वो दो तरह का होता है, एक तो होता है एसेक्सुअल और दूसरा होता है सेक्सुअल। अब सेक्सुअल में क्या होता है कि दो लोगों की नीड होती है इसमें रिप्रोड्यूस करने के लिए, ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने के लिए, सभी जानते हैं। लेकिन तुम ये नहीं जानते हो कि अकेले भी काम चल जाता है कुछ केसेस में, और उसको हम बोलते हैं एसेक्सुअल। एसेक्सुअल भाई अब कुछ और मत सोचना, बस ये इतना सोचो कि बहुत ही छोटे छोटे जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे कि अमीबा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। बात करें प्लाज्मोडियम, याद आ रहा है कुछ प्लाज्मोडियम से? प्लाज्मोडियम से कुछ याद आ रहा है आपको? प्लेनेरिया, हाइड्रा जिसकी अभी बात कर रहा था, ईस्ट, ये हमारे करते हैं एसेक्सुअल फॉर्म ऑफ रिप्रोडक्शन। इसके भी टाइप्स होते हैं, एक पीडीएफ शेयर करूंगा जिस तरह से वो प्लांट एंड एनिमल किंगडम वाले में किया था ना, डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये भी अभी तो हाँ ठीक है कोई नहीं, परमार ऑफिसर पे जिस दिन क्लास होगी ना, वैसे तो मैं डेली क्लास का लिंक शेयर कर देता हूँ, नाइन थर्टी पे होती है, बायोलॉजी ही समय चल रही है और इतने कायदे से चल रही है, जिसने पढ़ लिया बायोलॉजी का बी फिर नहीं पढ़ना पड़ेगा आगे, कहीं से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, इतने हम लोग बेटर तरीके से कर रहे हैं। तो जब ये होगा तो आपको मैं बता दूंगा, ठीक है, जल्दी होगा, यानी कि एक हफ्ते के दौरान होगा, तो वहाँ पे फिर मैं कायदे से इसको समझाने वाला हूँ, ठीक है, अगर जिसको समझना है तो, बाकी नोट्स तो मैं शेयर कर दूंगा हैंड रिटन। तो अमीबा हमारा करता है बाइनरी फिजन। किस तरह से बाइनरी फिजन क्या होता है वो चलो वहीं पे हम सब देखेंगे, बट अभी के लिए नोट कर लो बाइनरी फिजन, ठीक है। ऐसे मैं होता है थोड़ा सा दिखाता हूँ, जैसे अमीबा होता है, ठीक है, धीरे धीरे क्या होता है, ये अंदर का जो न्यूक्लियस है ना, ये बाहर वाला भी फैलेगा और न्यूक्लियस भी थोड़ा थोड़ा फैलना चालू करेगा। फिर तीसरा स्टेज में आएगा, ये और फैलेगा, ठीक है, और ये और ये जो है और ये पूरा फैल जाएगा और धीरे धीरे ये पूरा अलग हो जाएगा। तो इस तरह का अमीबा कुछ पहले बनेगा, ठीक है, और फिर कट जाएगा, दो अमीबा बन जाएंगे। तो क्या हो गया, बाइनरी फिजन हो गया। तो क्या इसमें अमीबाइन की ज़रूरत पड़ी क्या? नहीं पड़ी, ठीक है, तो अमीबा ने ही पूरा काम कर दिया। प्लाज्मोडियम, हाँ क्या याद आ रहा है, मलेरिया, यही तो पैथोजन होता था। इसमें होता है आपका मल्टीपल फिजन, ठीक है, मल्टीपल फिजन। प्लेनेरिया, इसमें हम देखेंगे रीजनरेट हो जाता है ये, ठीक है, रीजनरेट हो जाता है। हाइड्रा ईस्ट, बडिंग, ठीक है, जैसे हाइड्रा होता है, ठीक है, हाइड्रा होता है ऐसे करके, इसमें एक बड निकलता है, जैसे आलू में देखे हो बड, वो बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, टूट जाएगा, एक पूरा हाइड्रा डेवलप हो जाएगा। सेक्सुअल में हम ह्यूमंस हो गए, एनिमल्स हो गए, ठीक है, हमारे जो पेड़ पौधे हो गए, तो आंसर क्या हो जाएगा? पॉलिनेशन। याद करो, एक गुड़हल का फूल लिए थे एक दिन, बताओ, दिए थे तुम्हें एक दिन गुड़हल का फूल, और उस गुड़हल के फूल में पॉलिनेशन करवाया था। कैसे करवाया था? जब हमने पूरा रिप्रोडक्शन समझा था कि किस तरह से एक प्लांट में रिप्रोडक्शन होता है। प्लांट का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होता है? फूल, फ्लावर। तो जल्दी से अच्छा बताओ, अगर तुम हाँ हाँ तो तुम कर रहे हो, ठीक है, लेकिन अच्छा अगर इतना ही हाँ कर रहे हो तो बताओ मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या होता है फ्लावर में और फीमेल क्या होता है, जल्दी से बताओ, अगर तुम रिवाइज कर रहे हो तो बता दोगे। बताओ, पूरा हम लोग देखे थे। तो बडिंग हो गया, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। वेजिटेटिव प्रोपगेशन जैसे कि अभी बरसात होगी, घास उग जाएगी, अभी तो तुमको सब बंजर दिख रहा होगा आसपास देखना, और घास उग जाएगी, कहाँ से उग गई? क्यों? क्योंकि पहले वहाँ पे घास थी जिसके कुछ एक तरह से टूट के वो गिर गए और वो फिर से उग जाएंगे जब वहाँ पे पानी पड़ेगा, उसको बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। स्पोर फॉर्मेशन हम देखेंगे, अरे यार क्या हो गया? स्पोर फॉर्मेशन ये भी आपका जो फंगस वगैरह होता है ना, फंगस लगते हैं, उसमें स्पोर फॉर्मेशन से होता है। मेल होता है आपका स्टेमेन, कैसे याद करना था? मेन से याद करना था, आदमी, मेन, मेल, ठीक है। फीमेल, फीमेल्स के पास पिस्टल है, मेन अगर ढंग से बिहेव नहीं करेंगे तो पिस्टल का यूज़ कर लेंगे वो, ठीक है। तो मेल में क्या क्या इसके कंपोनेंट्स होते हैं? एंथर, सॉरी एंथर बोल रहा हूँ, पॉलन ग्रेन्स और फिलामेंट जिसमें वो लगे होते हैं, ठीक है। पॉलन ग्रेन्स और पॉलन ग्रेन्स होते हैं, वो पॉलन ग्रेन्स उड़ के जाते हैं, ठीक है। स्टिग्मा, और एक्चुअल में पॉलन ग्रेन्स किस में लगे होते हैं? वो एंथर में ही, ठीक है, एंथर में ही होते हैं वो, ठीक है, एंथर में पॉलन ग्रेन्स होते हैं। क्या हो रहा है ये? स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी आते हैं, और ओवरी के अंदर ही ओव्यूल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये पॉलन ग्रेन्स जो एंथर में लगे हुए हैं, ठीक है, एक्चुअल में एंथर ही होगा यहाँ पे, यहाँ पे एंथर ही लिखना ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि एंथर के अंदर होते हैं पॉलन ग्रेन्स, ठीक है, एंथर के अंदर होते हैं पॉलन ग्रेन्स, तो एंथर यहाँ लिख लो और पॉलन ग्रेन्स इसके ऊपर, ठीक है, पॉलन ग्रेन्स ये उड़ के जाते हैं, पूरा मैंने उड़ा उड़ा के दिखाया था, और जिस मेथड से वो जाते हैं, उड़ के भी जा सकते हैं हवा से, वो इंसेक्ट के थ्रू जा सकते हैं, उसको हम पॉलिनेशन बोलते हैं, ठीक है। तो वो जब जाते हैं तो वो ओव्यूल्स जो ओवरी में मौजूद होते हैं उनके साथ फर्टिलाइजेशन करते हैं, वही बीज बनते हैं, और वो जो ओवरी है, याद रखना जो ओव्यूल्स हैं वो सीड बनते हैं, बीज बनते हैं, और जो ओवरी है वो फ्रूट बनता है, फल बनता है, है ना। चलो, what is the colour of the outer zone of the completion complete combustion of a candle flame? मोमबत्ती की लौ के पूर्ण दहन के बाहरी क्षेत्र का रंग कैसा होता है? ब्लू, ब्लैक, ऑरेंज या फिर बस।
जल्दी से, हाँ सबका सही आंसर है। तो ये है तुम्हारी बत्ती, मोमबत्ती, ठीक। तो मोमबत्ती को तुमने जलाया, ये जो जलती है ना ऊपर, ये कहलाती है इसकी फ्लेम। अब फ्लेम से मुझे याद आया कि जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है वो किस फ्लेम से बर्न करते हैं। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कौन सी फ्लेम से बर्न करते हैं, और जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है वो किस फ्लेम से बर्न करते हैं, ये भी आपको पढ़ा चुका हूँ। तो ये जो होता है कैंडल का जो फ्लेम होता है उसका आउटर रीजन बहुत हॉटेस्ट होता है, सबसे गर्म होता है, इसका कलर ब्लू होता है। जो सेंटर का पार्ट होता है ये मॉडरेट जोन होता है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं जितना कि हमारा आउटर है, मॉडरेटली हॉट होता है, और ये येलो कलर का होता है। जो अंदर वाला होता है एकदम लोवेस्ट, वो सबसे कम हॉट होता है और वो ब्लैक कलर का होता है। तो कलर याद होना चाहिए, बी वाई बी, ऐसे याद रखो, बी वाई बी, ठीक है, ब्लू येलो ब्लैक। सैचुरेटेड हमारे क्लियर फ्लेम से जलते एकदम ब्लूइश, घर में वो जब जलाओ ना एलपीजी सिलेंडर तो एकदम क्लियर जलता है कि नहीं, ठीक है। अच्छा, हमारे जो एलपीजी सिलेंडर होते हैं घर में कौन सी गैस होती है उसमें, देखते हैं कितने लोगों को पता है। अनसैचुरेटेड हमारे येलो सूटी फ्लेम में बर्न करते हैं। आंसर क्या हो जाएगा इसका? Outer zone blue, option number first इसका सही आंसर होगा, ठीक। अच्छा ये बताओ, कैंडल का जलना जो है वो किस तरह का प्रोसेस है? फिजिकल चेंज है, केमिकल चेंज है, कैसा चेंज है, ये बताओ जरा। और कुछ क्वेश्चन पूछा था ना मैंने, कुछ क्वेश्चन पूछा था, हम्म हम्म एलपीजी वाला क्वेश्चन पूछा था। तो इसमें आपकी ब्यूटेन होती प्राइमरली, प्रोपेन भी होती लेकिन प्राइमरली ब्यूटेन होती है, तो ब्यूटेन ज़्यादा होती है, प्रोपेन थोड़ी कम होती है, ठीक है। तो ये आपके सैचुरेटेड ही तो हैं। सैचुरेटेड का मतलब क्या होता है? एल्केन और ब्यूटेन, प्रोपेन सब एल्केन ही तो है। अनसैचुरेटेड मतलब क्या होता है? अल्कीन, अल्काइन, ठीक। तो और यार एक क्वेश्चन पूछता हूँ, दूसरा भूल जाता हूँ। कैंडल का जलना, हाँ फिजिकल और केमिकल दोनों होता है। केमिकल जो लिख रहे हैं वो गलत हैं, फिजिकल जो लिख रहे हैं वो भी गलत हैं, लेकिन अधूरी तरह से दोनों हैं। अब मैं तुम्हारे घर में डंडा लेके आऊँ क्या समझाने? मैं बता चुका हूँ, और फिर मैंने आईआरएस सेशन में भी ये चीज़ रिपीट करी थी, फिर भी कैसे गलत हो रहा है? हुँ? कैसे गलत हो रहा है भाई? जो विक लगा हुआ है इसमें आपका केमिकल हो रहा है या फिजिकल है? फिजिकल चेंज वो होता है जिसको हम रिवर्स कर सकते हैं। भाई मोमबत्ती पिघल गई फिर से तो तुम मोम बना सकते हो ना उससे, कहीं भाग तो नहीं गई वो, विक जल गई सो जल गई, अब उसको तुम रिवर्स नहीं कर सकते, वो इरिवर्सिबल है। तो ये फिजिकल और केमिकल दोनों है, ठीक है ना।
तो कैसे याद करोगे तुम लोग, कैसे मतलब वहाँ पे सही करोगे जब मैं बार बार उस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, अब तुम बार बार गलत कर रहे हो तो मतलब हताश और निराश कर देते हो पूरी एनर्जी को, एकदम ऐसे थी एनर्जी और एकदम ऐसे कर देते हो तुम लोग पूरी, है ना। मतलब अगर कुछ भी सही आंसर देते तो दिल को सुकून मिलता। खैर आज का question of the day note कर लो। Which of the following is a rare species as per the IUCN, ठीक है, जो हमारा आईयूसीएन है, International Union for Conservation of Nature, जो कि बना था कब? ये बना था 1948 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? स्विट्ज़रलैंड में। तो ये बताना इनमें से कौन सा आपका रेयर स्पीसीज है, land tailed macaque, Asiatic buffalo, Gangetic dolphin या फिर ब्लू शीप। और कितना आपने स्कोर किया 24 में, ये बताइए जल्दी से। और रिवीजन करिए, रिवीजन नहीं करेंगे तो फिर कैसे चलेगा। जो क्वेश्चन मैं इतनी बार करवा चुका हूँ, आईआरएस सेशन में भी हो चुका है, फिर भी आप गलत कर रहे हैं, तो फिर तो बस एक ही ऑप्शन बचता है कि यहाँ से मैं भाला फेंक के मारूँ आपके पास, है ना। कितना दिया था? 4 रन, कोई नहीं दिया था तो अच्छी बात है। स्पोर्ट्स करंट अफेयर के अलग से कंपाइलेशन क्यों भाई? स्पोर्ट्स में ऐसा क्या रुचि है तुम्हारी सूरज, है? स्पोर्ट्स में क्या कोई एसएससी ज़्यादा फोकस करता है क्या? तो स्पोर्ट्स के अलग अब हर वो कैटेगराइज करके तो मैं देने लगा हूँ। मई के भी मैंने कैटेगराइज करके करंट अफेयर की पीडीएफ दी, अप्रैल के भी करंट अफेयर्स की पीडीएफ आपकी PARMAR SSC टेलीग्राम पे अपलोड हो चुकी है, ठीक है, उसमें मैं कैटेगराइज करके ही दिया हूँ। अब पढ़ना आपका काम है। अब तुमको लगता है कि मैं जितना हो रहा है उससे और ज़्यादा कर दूँ, और ज़्यादा कर दूँ, ये भी कर दूँ, वो भी कर दूँ, सब कुछ कर दूँ, है ना। तो मेरे ज़्यादा से ज़्यादा करने से नहीं होगा, आपके करने से भी होगा, ठीक है। आज का कौन सा होगा आईआरएस में? कल वाला लेक्चर जो किया था 43 और आई थिंक 11th वाला। Join from the 10th question, okay कोई नहीं। 43 होगा आईआरएस में आज और 11th लेक्चर होगा। सर आज से मैंने क्लास शुरू किया प्रसून। अच्छा लेक्चर 1 से भी करते रहो, पैरेलली करते रहो लेक्चर 1 और यहाँ पे लेक्चर 1 मतलब दो दो लेक्चर्स तो आपको करने ही पड़ेंगे। 9 नंबर क्वेश्चन करा दो गुरुजी, बफरिंग हो गई थी। अच्छा बफरिंग हो गई थी क्या? मतलब सभी लोग बताओ क्या बफरिंग हुई थी क्या क्लास इसे क्वेश्चन नंबर 9 में? कमला हैरिस भाई ये तो सबसे आसान क्वेश्चन था। अच्छा यार मौज ले रहे हो क्या, हैं? तफरी तो नहीं ले रहे हो क्यों? गुरुदेव आईआरएस में आवाज़ नहीं आती अब यार, पता नहीं अब जिस नेट से मैं क्लास ले रहा हूँ आपकी उसी से ही, उसी इंटरनेट कनेक्शन से मैं आपका आईआरएस का सेशन भी लेता हूँ, तो क्यों नहीं आता है? वो एकदम फाइव जी की स्पीड से चलता है, ठीक है, फाइबर नेट है तो क्या ही कह सकते हैं।
अच्छा एक्स्ट्रा करवा दें, एक्स्ट्रा करवाते हैं। नोट करो कमला, कमला जो है तुमको हम अलग से नोट करवाएंगे, ठीक है। अच्छा sir, which country has the oldest const, क्या कॉन्स्ट? चलो भाई धन्यवाद सभी को, बाकी पीडीएफ वीडीएफ आपकी अपलोड हो जाएगी, ठीक है, और मिलते हैं कल, ठीक है। Sir, which country has the oldest constitution? अच्छा, ओल्डेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन बोल पूछ रहे थे, तो ओल्डेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन की अगर बात करें तो अगर रिटर्न की बात करें, अनरिटन तो भाई इनफॉर्मल तरीके से होता है, ठीक है, जो अनरिटन होता है आपका। रिटर्न के अगर कायदे से बात करें तो वो यूएसए का है, ओल्डेस्ट लिविंग रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन का अगर।